क्या हाल है आप सभी के? वेरी गुड इवनिंग एवरीवन। सुन पा रहे हो तो एक बार मेरे को जल्दी से थम्स अप कर दो, एक बार बोल दो yes sir, everything is audible, everything is crystal clear, so that we can begin with the class. हम क्लास के साथ, हम सेशन के साथ बिगिन करते हैं। एक बार बोल दो yes sir, everything is audible, so that we can begin with the class. आप बोल रहे हो बिजनेस स्टडीज की खत्म करवा दिया, बिजनेस स्टडीज का तो पूरा पूरा सिलेबस हमने खत्म करवा दिया। Most Important MCQs जितने भी यूट्यूब पे होने थे सारे खत्म करवा दिए। आज एंटरप्रेन्योरशिप का हमने 1 पीएम सपना मैम ने आपका एंटरप्रेन्योरशिप का ऑफिशियल Mock Test जो ऑफिशियल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पेपर है वो सॉल्व करवाया था, इसलिए हो सकता है आज की क्लास नहीं चली हो, बट डोंट वरी, कल से आपके पास बिजनेस स्टडीज चल जाएगी। Yes yes yes, everything is audible, बहुत बढ़िया। Yes sir, now okay. Hi asphalt, बहुत बढ़िया। हर्ष, क्या हाल है आप सभी के? आलोक यादव, खुशी, प्रजा, प्रजापति गर्ल, मीनाक्षी, खुशी, Harsh, Aman, Mahak, yes sir audible, everything is crystal clear, बहुत बढ़िया। सेशन को बिगिन करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट सर कह रहे हैं सर एक बात बताओ, हमारी जितनी भी आप लाइव क्लासेस हैं, एक तो बिजनेस स्टडीज की, बिजनेस स्टडीज की लाइव क्लास और एक एंटरप्रेन्योरशिप की, ये अपना फिजिकल एजुकेशन की लाइव क्लास, ये बंद क्यों हो गई हैं? मेरे को एक बार चेक करना पड़ेगा। डोंट वरी, जो भी होगा मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे अपडेट कर दूंगा। अगर इनका सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ तो प्यारे बच्चों कल आपके पास रेज्यूम करी जाएंगी ये क्लासेस, उस बात की आप टेंशन बिल्कुल मत लेना, ठीक है। स्टार्ट करें, डोमेन टेस्ट के साथ स्टार्ट करें। इकोनॉमिक्स के डोमेन में आपको पता है हमने मैक्रो इकोनॉमिक्स पूरी की पूरी कंप्लीट कर लिया है। मैक्रो इकोनॉमिक्स में 5 चैप्टर आते हैं, money and banking, government budget, BOP, national income and related aggregates और इनकम डिटर्मिनेशन। ये 5 चैप्टर के most important MCQs with theory, जितना थ्योरी पॉसिबल हो सकती थी वो भी मैंने आपको करवाई है। तो इकोनॉमिक्स का मैं आपको बताता हूं, इकोनॉमिक्स का मैक्रो हम खत्म कर चुके हैं। माइक्रो इकोनॉमिक्स के CUET के अंदर 2 चैप्टर्स आने हैं और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट आनी है। इंडियन, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के 3 यूनिट हैं। सबसे पहला यूनिट है डेवलपमेंट एक्सपीरियंस, 1947 से 1990 में क्या हुआ था, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन आई थी, इंडिपेंडेंस क्या हुई थी, मेन सेक्टर हमारा एग्रीकल्चर था, फिर एलपीजी आया था 1990 के बाद, Manmohan Singh ji liberalisation, privatisation, globalisation लेके आए थे। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स 1991 के बाद क्या क्या आए थे, इसके मोस्ट टॉप, टॉप 50 MCQs, टॉप 50 MCQs आज हम करने वाले हैं। बहुत बढ़िया, चैनल पर चल रही थी वो भी वापस स्टार्ट करवा दो। ओके आशुतोष, डन है जी, डन है। इलेवेंथ का भी इकोनॉमिक्स आएगा, माइक्रो इकोनॉमिक्स इलेवेंथ का पार्ट है, उसके 2 चैप्टर्स आपके पास आने वाले हैं, मैं कंप्लीट करवाऊंगा। मैं आपको बताता हूं इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के 3 यूनिट्स हैं। फर्स्ट यूनिट के साथ आज हम स्टार्ट कर रहे हैं, सेकंड और थर्ड यूनिट कल और परसों होगा। प्लीज कोई भी लाइव क्लास मिस ना करें। सबसे पहला क्वेश्चन आप सबके सामने ये रहा। सबसे पहला क्वेश्चन पूछता है, who among the following estimated India's per capita income during the colonial period. आपको पता है एक नाम नहीं है, कहीं अनेक नाम है। सबसे पहले तो वी के आर वी राव, दादा, दादा भाई नरोजी, इन दोनों ने करा था। Right answer is both A and B is the right answer. Karl Marx ने नहीं करा था एस्टिमेट। देख लो यार ये नाम कौन कौन से हैं, Dada Bhai Naoroji, William Digby, Findlay Shirras, V K R V Rao और R C Desai. These are economist who estimated India's national income and per capita income during the colonial period. क्या ये बात सबको समझ आ गई? D D D is the right answer. बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं सर ए, अरे बच्चों एक ने नहीं किया था, मल्टीपल लोगों ने किया था। मैं वही आपको बताना चाह रहा हूं, वही आपको बताना चाह रहा हूं, एक ने नहीं किया था, मल्टीपल लोगों ने किया था। कौन है वो मल्टीपल लोग? तो देख लो भाई कौन है वो मल्टीपल लोग। एक तो दादा भाई नौरोजी है, एक कौन है, एक तो आपके पास दादा भाई नौरोजी है, और कौन कौन है दादा भाई नौरोजी के साथ साथ और आपके पास विलियम डैगबाई है, फिंडले शेरस है, वी के आर वी राव है और आर सी देसाई है। क्या ये बात सबको समझ आ गई? D D D is the right answer. Shall we move ahead? आगे मूव ऑन करें। During the British rule which country had a dominant position in India's foreign trade? British rule के समय यार एक बात बताओ, ब्रिटिश रूल, रूल कौन कर रहा है कंट्री पे? ब्रिटेन रूल कर रही है, तो इंडिया की फॉरेन ट्रेड भी ब्रिटेन में ही जा रही होगी। फॉरेन ट्रेड का मतलब होता है चाहे वो एक्सपोर्ट्स की आप बात करो, चाहे वो आप इंपोर्ट्स की बात करो। आप फॉरेन ट्रेड से क्या मतलब समझते हो, मैं ये भी आपसे बता देना चाहता हूं। फॉरेन ट्रेड का मतलब होता है X minus M, export minus exports minus imports. Yes, exports minus imports, ठीक है, राइट आंसर इसका होना चाहिए ब्रिटेन। भाई ब्रिटिश जब रूल कर रही है कंट्री के अंदर तो ब्रिटेन अपने आई तो भेजेगी गुड्स, और इंडिया को उन्होंने क्या बना दिया था, a market for final goods बना दिया था। क्यों? क्योंकि ब्रिटेन के पास क्या थी, मैन मेड आइटम से हटकर वो मशीन प्रोडक्ट्स बनाते थे। इंडिया मैन मेड प्रोडक्ट्स ज्यादा बनाता था, ब्रिटेन के अंदर मशीन पावर बहुत ज्यादा थी, ब्रिटेन मशीन के प्रोडक्ट्स ज्यादा बनाता था, तो वो जो मशीन के प्रोडक्ट्स थे वो सस्ते होते थे और वो इंडिया के अंदर आते थे, इंडियन फिर उनको परचेस करते थे। और जो इंडिया के हैंडीक्राफ्ट्स है, इंडिया की एम्ब्रॉयडरी है, इंडिया का मैन मेड वर्क है, वो ब्रिटेन के अंदर हाई प्राइसेस, लग्जूरियस प्राइसेस पे बिकता था। Right answer is C is the right answer. सबको रिकॉल हो गया, बोलो यस और no. Britain had a monopoly control on the foreign trade, क्योंकि यार जो कंट्री, इतनी नेचुरल सी बात है, रूल करेगी इंडिया के ऊपर, वही तो अपना एक्सपोर्ट इंपोर्ट उनके साथ ही तो जा रहा होगा, उनकी कंट्री में तो जा रहा होगा। ठीक है जी, right answer is C. During the British rule livelihood of the majority population of the country was dependent. मतलब ब्रिटिश रूल के दौरान और on the eve of independence दोनों का सेम ही आंसर है। एक तो होता है देखो यार ब्रिटिश रूल, एक जब ब्रिटिश छोड़ के भागे that is 1947, तो ये होता है on the eve of independence और ब्रिटिश रूल दोनों के दौरान एग्रीकल्चर सेक्टर वाज बूमिंग और majority population of the country agriculture के ऊपर डिपेंडेंट थी। During the British rule India was directly और indirectly dependent on the agriculture sector. What was the growth rate? ये per capita income in India का ग्रोथ रेट जो है एग्जैक्ट एनसीईआरटी का फिगर आपको उठानी है। किसकी फिगर आपको उठानी है? एग्जैक्ट एनसीईआरटी की फिगर उठानी है आपको। क्या ये बात सबको समझ आ रही है? बोलो यस और नो। ग्रोथ रेट किसकी फिगर उठानी है आपको? एनसीईआरटी की फिगर उठानी है।
तो ग्रोथ रेट क्या था, कोई बता सकता है? A point zero nine percent, B point five percent, C one point two percent या डी थ्री परसेंट। जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, बहुत सारे स्टूडेंट्स आंसर सही दे रहे हैं। सी इसका राइट आंसर नहीं है। सृष्टि, अदिता, सूर्यांश, राइट आंसर इसका बी आना चाहिए, बी फॉर बॉम्बे 0.5%। क्यों? एनसीईआरटी का डेटा ये बोलता है, ठीक है जी। The growth rate, the growth aggregate real output, GDP जिसको बोलते हैं, was less than 2% during the first half and the growth per capita income थी 0.5%। पर, पर कैपिटा इनकम क्या होती है, इसकी एक डेफिनेशन दे रखी है। It is the measure of the amount of money earned per person. For example per capita income का अगर मैं आपको बोलूं कि यार फॉर्मूला क्या होता है, सॉरी, पर कैपिटा इनकम का अगर मैं आपको बोलूं what is the formula of per capita income, तो आप क्या करोगे, टोटल इनकम, टोटल इनकम निकाल के डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन कर देंगे। टोटल इनकम निकाल के डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन कर देंगे तो पर कैपिटा, पर कैपिटल नहीं, पर कैपिटा इनकम आ जाएगा। ये बात सबको समझ आ गई। पर कैपिटा इनकम मतलब total income upon total population of a country. ये किसी भी कंट्री की निकल सकती है, ये एक नहीं है, किसी भी कंट्री की निकल सकती है, ठीक है जी। बात समझ आ गई? यस यस यस, ये बात समझ आ गई सबको। सभी स्टूडेंट सेशन को जल्दी से लाइक करो। अच्छा, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन एक बहुत मेजर कैरेक्टरिस्टिक था हमारी इंडियन इकोनॉमिक का, इंडियन इकोनॉमी का। तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन एक मेजर सेटबैक था pertaining to which Indian industry. De industrialisation से कौन सी इंडियन इंडस्ट्री, इंडियन इंडस्ट्री सबसे ज्यादा हैम्पर हुई थी, सबसे ज्यादा डिसएडवांटेज पोजीशन में आई थी डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के दौरान? राइट आंसर इसका क्या होना चाहिए जल्दी से बता दो, इंपॉर्टेंट है यार। अभी डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का पूरा पूरा कॉन्सेप्ट हम समझेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। Deindustrialisation was a major setback pertaining to which Indian industry. कौन सी इंडियन इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ा था डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का? यस, कोई बता सकता है? Handicrafts, very nice. Right answer इसका B for Bombay is right answer. Handicraft इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। B B B is absolutely right. Before the advent of British in India, the traditional handicraft industries enjoyed a worldwide reputation for their quality and standard of craftsmanship. ये before advent of British in India की बात कर रहे हैं। Before advent of British in India का मतलब ब्रिटिश के आने से पहले, एडवेंट मतलब आने से पहले, अराइवल से पहले ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज ने खूब कमाया, खूब रेपुटेशन कमाई, वर्ल्ड वाइड जाती थी और इंडियंस भी उसको एंजॉय करते थे। क्यों? स्टैंडर्ड ऑफ क्राफ्ट्समैनशिप, कारीगरी बहुत इंपॉर्टेंट थी, कारीगरी बहुत बढ़िया थी। बट कॉलोनियल गवर्नमेंट ने क्या किया, जानबूझकर प्लान डिक्लाइन इसका किया ताकि हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री सिर्फ और सिर्फ आपका ब्रिटेन इसको एंजॉय कर पाए, बाकी जगह एक्सपोर्ट ना हो। राइट आंसर क्या होना चाहिए? Handicraft is right answer. उन्होंने machine made products, machine made goods बनाने शुरू कर दिए जो रेप्लिका थे हैंडीक्राफ्ट्स के, जो कि यार अब खुद बताओ हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स बनते हैं एक दिन में मान लो 10, मशीन मेड बन जाएँगे, मशीन मेड प्रोडक्ट्स एक दिन में बनते हैं 100। तो cost wise, cost of economy बोल सकते हो, प्रोडक्शन में मशीन मेड गुड्स ने हैंडीक्राफ्ट को बीट कर दिया था। इसलिए डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के दौरान डी हैंडीक्राफ्ट का सबसे ज्यादा, हैंडीक्राफ्ट सबसे ज्यादा फॉल में आए थे। B is the right answer. आगे आ जाए, चलो good everyone, good. Production of large amount of cash crops for the purpose of export is termed as what? अच्छा, production of last amount of large amount of cash crops का मतलब बताऊं क्या होता है? कैश क्रॉप्स का मतलब ये नहीं कि कैश उगाया जा रहा है, ऐसे क्रॉप्स जिससे खूब पैसा आए for the purpose of export, ऐसे क्रॉप्स जो बाहर के देश में जिनकी ज्यादा डिमांड है। भाई इंडिया में डिमांड हो या ना हो हम उनको नहीं उगाएँगे, हम तो उनको उगाएँगे जो बाहर के देश सबसे ज्यादा डिमांड कर रहे हैं। Production of large amount of cash crops for the purpose of export is termed as commercialization. इसको क्या बोला जाता है? इस टर्म को कॉइन किया गया है commercialisation of agriculture. A A A इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। क्या ये बात सबको समझ आ गई? A is the right answer. ठीक है जी, ठीक है जी, ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Let's move ahead. A for Ahmedabad इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है जी। Commercialization of agriculture is a phenomena where agriculture is governed by a commercial consideration. That is, certain specialized crops, certain specialized crop begin to be grown not for consumption in village. मैं वही बता रहा हूं ना, इंडिया के अंदर जो विलेजेस हैं उनके अंदर डिमांड को केटर नहीं किया जा रहा, उस डिमांड को केटर किया जा रहा है जो बाहर इंटरनेशनल मार्केट्स में बिकती है। इसको बोलते हैं commercialization of agriculture. Right answer is A is right answer. ठीक है जी। Apart from cotton, which other textile industry saw its advancement in parts of India during the British rule? बहुत बढ़िया भाई, कॉटन के अलावा किस अदर टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने अपनी एडवांसमेंट देखी in parts of India during? आपको पता है कॉटन फेमस हुआ था और जूट फेमस हुआ था। ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Let's move ahead. बहुत बढ़िया, सही आंसर है। ठीक है। With refer-, with reference to India, with reference to industrial sector, state the correct combination of statement. Basically इनमें से आपको बताना है यार कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। British wanted to reduce India to a mere supply of raw material, ये भी मैं आपको बता रहा हूं। ब्रिटिश सिर्फ और सिर्फ रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते, ब्रिटिश ने इंडिया की ऐसी हालत बना दी थी कि सिर्फ raw material. Just give me a moment. With reference to industrial sector, the correct combination of the statement इसमें क्या होना चाहिए? British wanted to reduce India to a mere supplier of raw material, मतलब सिर्फ सप्लायर ऑफ रॉ मटेरियल की हालत हो गई थी इंडिया की। ये बिल्कुल स्टेटमेंट ट्रू है यार। ब्रिटिश कभी नहीं चाहती थी इंडिया ग्रो करे, प्रोग्रेस करे। ब्रिटिश कहती थी भाई इंडिया आप क्या करो, सिर्फ और सिर्फ हमें रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते रहो। बिल्कुल सही है। India was a market for, मैंने बताया ब्रिटिशर्स ने मशीन गुड्स बनाने शुरू कर दिए थे। तो India was a market for British finish goods, finish goods, ये भी बिल्कुल ट्रू है। Right answer is A and B is absolutely right, B is absolutely absolutely right answer. B one and two इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है भाई बी। अब मैं आपको बताता हूं, improvement was the basis of Indian economy due to improvement of industries. मैं आपको बताता हूं, इंडिया का इंप्रूवमेंट होना, उसकी इंडस्ट्रीज में इंप्रूवमेंट होना, ये तो कभी ब्रिटिश का मोटिव था ही नहीं। इंडिया का इंप्रूवमेंट, इंप्रूवमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज, ये कभी भी इंडिया, कभी भी ब्रिटिश का मोटिव था ही नहीं इंडिया के लिए। बल्कि ब्रिटिश तो कह रहे थे हम इनकी डी इंडस्ट्रियलाइजेशन करेंगे। ये दोनों ट्रू हैं and this is absolutely false. ये दोनों ट्रू हैं और ये बिल्कुल फॉल्स है। क्या ये बात सबको समझ आई? One and two are true, three is false, तो वन एंड टू इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। British policies ruined the small scale manufacturing industries of India as these industries faced a stiff competition by the British man-made, British machine-made products, and India was reduced to a cheap raw material provider. Moreover, British के जो British के जो मशीन मेड प्रोडक्ट्स थे और फिनिश गुड्स थे वो इंपोर्ट करे जाते थे इंडिया में ऑन अ लार्ज स्केल, जो इंडियंस अल्टीमेटली खरीदते भी थे। ये देखो, यस आलोक यादव, यहां पे आपको एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी। British policy ruined the small scale manufacturing industries. यार ब्रिटिश की जो पॉलिसी थी हाई टैरिफ लगना एक्सपोर्ट्स के ऊपर, वो इतना टफ कंपटीशन, स्टिफ का मतलब टफ कंपटीशन फेस करती थी ब्रिटिश मशीन मेड प्रोडक्ट से कि इंडिया बस एक चीप रॉ मटेरियल प्रोवाइडर बन गई थी। इंडिया ना कुछ बना सकती, अगर बना सकती थी तो सिर्फ वो इंडिया में बिकता था और बाहर बेच नहीं सकती, टैरिफ बहुत ज्यादा हाई थे। फिर जो इंडियन प्रोडक्ट्स है उनको टफ कंपटीशन देने के लिए ब्रिटिश के मशीन मेड प्रोडक्ट्स भी आ गए थे और फिनिश गुड्स आ गए थे। और फिर अल्टीमेटली जब वो इंडिया में इंपोर्ट हुए, लोग उनकी तरफ जाने लगे because they were cheap in nature. जो लार्ज स्केल में बनता है जितना, वो उतना चीप इन नेचर होता है। वन एंड टू इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। B one and two is absolutely right. Abolition of intermediaries and land ceiling are part of what? बता दो भाई राइट आंसर क्या होगा। Abolition of intermediaries and land ceiling, they are part of what? They are part of industrial reforms in India, external sector reforms in India, land reforms in India या बैंकिंग रिफॉर्म्स इन इंडिया। क्या मतलब होता है भाई, जल्दी से बता दो। इंटरमीडियरीज मतलब जो भी बीच में दलाल है, मीडिएटर है, जो भी बीच में कमीशन खा रहा है, भाई हम नहीं उसको बर्दाश्त करेंगे, उनको अबॉलिश करो। लैंड सीलिंग का मतलब एक अपर लिमिट लगा दी कि यार एक फार्मर के पास, एक ह्यूमन बीइंग के पास, एक इंडियन के पास इतना ही लैंड हो सकता है, इससे अपर लिमिट में लैंड नहीं हो सकता, उसको बोलते हैं लैंड सीलिंग। तो अबॉलिशन ऑफ इंटरमीडियरीज और land ceiling, they are part of what? Industrial reforms in India, external sector reforms in India, land reforms in India. Right answer इसका सी होना चाहिए, C for Calcutta is absolutely right. C C C इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। कोई प्रॉब्लम तो नहीं सही सबको, बात समझ आ गई? C is right answer. Land reforms in India includes abolition of intermediaries, so the farmers are not exploited. Basically land reforms के दो पार्ट थे, क्या था, एक तो अबॉलिशन हो गया और एक लैंड सीलिंग हो गया। C is the right answer.
India entered the dash stage of demographic transition after the year 1921. India 1921 के बाद कौन से डेमो कौन से डेमोग्राफिक ट्रांजिशन स्टेज पे घुसा था? Right answer is second. In stages को समझते हैं। सेकंड इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। डेमोग्राफी में डेमोग्राफिक ट्रांजिशन में आपको मैं ऑनेस्टली बताऊं, ये सोशियोलॉजी का टॉपिक है, ये सोशियोलॉजी का टॉपिक है। अगर आपने क्लास ट्वेल्व की सोशियोलॉजी पढ़ी है तो डेफिनेटली आपको ये पता होगा। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन बोलते हैं, इसके तीन स्टेजेस होते हैं। फर्स्ट स्टेज के अंदर बर्थ रेट हमेशा डेथ रेट से ज्यादा होता है, हाई होता है। सेकंड स्टेज के अंदर बर्थ रेट ग्रेटर होता है डेथ रेट से। इसके अंदर स्टेज ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो रहा होता है, पॉपुलेशन फूट रही होती है, बहुत ज्यादा ग्रो हो रही होती है, जो इस समय स्टेज चल भी रहा है इंडिया का। और स्टेज थ्री पे birth rate is equal to death rate होता है, both exist at the same point of time. ये सबको समझ आ गया, stage one, stage two, stage three. India is at stage two of population explosion, second stage पे है वो इस समय। Right answer is B, second is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Dash describes the status of industrial sector during the British rule. बहुत बढ़िया भाई, जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। Dash describes the status of industrial sector during the British rule. Modern industry, handicraft, systematic deindustrialization या jute and textile industry. Status of industrial sector during the British rule, इसका राइट आंसर होना चाहिए। मॉडर्न इंडस्ट्री बिल्कुल नहीं, हैंडीक्राफ्ट ना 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 ना, सिस्टमैटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। आपको पता है जब ब्रिटिश रूल चला तो हमारी इंडस्ट्रियल सेक्टर को खराब किया जा रहा था, हमारी इंडस्ट्रीज को तोड़ा जा रहा था और बोला जा रहा था अब तो ब्रिटिश राज करेंगे इसके ऊपर। सिस्टमैटिक मतलब ग्रेजुअली, हल्के हल्के। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब इंडस्ट्रीज हटाओ, अब ब्रिटिशर्स आ गए हैं, इनके मशीन मेड गुड्स आएंगे, इनके मशीन मेड गुड्स आपके पास आने वाले हैं। तो C for Calcutta is right answer. It means any change caused by removal और रिडक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल कैपेसिटी। बेसिकली यार इंडिया की इंडस्ट्रियल कैपेसिटी को रिड्यूस किया जा रहा था, रिमूव करा जा रहा था, हैवी इंडस्ट्रीज और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज को रिप्लेस किया जा रहा था ब्रिटिश गुड्स के साथ। ठीक है जी, C is the right answer. C इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Agriculture was exploited through dash system of land revenue. Agriculture को एक्सप्लॉइट किया गया through dash system of land revenue. Right answer is zamindari is the right answer. D D D इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Agriculture was exploited through the zamindari system of land revenue. Agriculture was exploited through the zamindari system of land revenue. Zamindari system चला करता था। जमींदार्स को क्या बोला जाता था? Owners of the land. जमींदार्स को बोला जाता था ओनर्स ऑफ द लैंड। तो D is the right answer. D D D इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। India had an dash economy before the advent of British rule. जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। India had an dependent independent. आपको पता है before the British rule India की इंडिपेंडेंट इकोनॉमी हुआ करती थी, किसी के ऊपर वो डिपेंडेंट नहीं थे। Through though agriculture was the main source of livelihood, the country's economy was characterized by various kinds of manufacturing activities. मतलब एग्रीकल्चर तो मेन था ही, बट और भी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज हुआ करती थी। तो इंडिपेंडेंट इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। C independent is absolutely right.
Dash is not a notable economist who estimated India's per capita income during the colonial period. मैंने आपको कई सारे नाम ऑलरेडी बता दिए। विलियम डिग्बाई था, दादा भाई नौरोजी था, वी के आर वी राव था, फिंडले शेरस था, ये नहीं था यार Romesh Chandra Dutt. B for Bombay is the right answer. ये नहीं था। ये क्या पूछ रहा है? Which of the following is a notable नहीं पूछा है, which of the following is not a notable economist who estimated India's per capita income during colonial period. Right answer is B is the right answer. Findlay Shirras, William Digby, Dadabhai Naoroji, they were the economists who estimated India's per capita income during the colonial period. B इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे मूव ऑन करें, आगे मूव ऑन करें। चलो, the nature of Indian economy on the eve of independence, मैंने बताया वो स्टैग्नेंट थी, खराब हो चुकी थी, पीछे जा रही थी, अंडर डेवलप्ड थी। Right answer is all of the above. Indian economy जब ब्रिटिशर्स हमें छोड़ के गए on the eve of independence क्या थी? All of the above. D is the right answer. D D D is the right answer. Indian economy was stagnant as there was no economic growth in the economy. It was a backward economy and with a low per capita income, hence it was underdeveloped economy. सारे कैरेक्टरिस्टिक थे, मैं आपको बताता हूं, India on the eve of independence में सारे कैरेक्टरिस्टिक थे। राइट आंसर इसका होना चाहिए D is the right answer. Let's move ahead. Dash is the term used for policy which promotes setting up an upper limit of the land that could be owned by landowners. इसको बोलते हैं लैंड सीलिंग। सील लगा दिया, सील का मतलब होता है कैप लगाना, कैप का मतलब होता है लिमिट लगाना। एक सील लगा दिया, भाई इससे ज्यादा तो लैंड ये ओन कर ही नहीं सकते, इससे ज्यादा तो ये लैंड ओन कर ही नहीं सकते, एक अपर लिमिट लगा दी, उसको क्या बोलते हैं? Land ceiling. B for Bombay is the right answer. सबको समझ आ गया, B is the right answer. The law set a limit on how much land an individual or corporation could hold, also known as land ceiling, and allowed the government to reappropriation surplus land to the landless laborers. मतलब यार जिसके पास ज्यादा लैंड है वो लैंडलेस लेबरर्स को दे दे, जिसके पास कम लैंड है उसको ज्यादा मिल जाएगा, जिसके पास बहुत ज्यादा लैंड है उसको अल्टीमेटली देना पड़ेगा, इसलिए लैंड सीलिंग इसको टर्म दिया गया। नेम द स्टैटिस्टिशियन, स्टैटिस्टिक्स जो पढ़ते हैं उनको बोलते हैं स्टैटिस्टिशियन, जो डेटा के ऊपर काम करते हैं, who contributed to the formulation of five year plans in India. आपको पता है पहले के टाइम पे स्टैटिस्टिशियन हुआ करते थे, अब डेटा एनालिस्ट होते हैं। अब कौन होते हैं? डेटा एनालिस्ट होते हैं। बोलो यस और no. Data analyst, yes और no? D A T A, data analyst होते हैं। क्या ये बात सबको समझ आ गई? तो name the statistician who contributed to the formulation of five year plans in India. इसका राइट आंसर होना चाहिए Mahalanobis. C for Calcutta, Mahalanobis is the right answer. C C C इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे मूव ऑन करें। Prior to the establishment of the British rule, which of the following was true regarding the Indian economy? Prior, पहले की बात कर रहे हैं। Prior to the establishment of British rule, which of the following was true regarding the Indian economy? India की इंडिपेंडेंट इकोनॉमी थी, यस बिल्कुल सही है भाई। ब्रिटिश रूल आने से पहले इंडिया की तो अच्छी खासी क्या थी? इंडिया की तो अच्छी खासी फ्लरिशिंग इकोनॉमी थी भाई, इंडिपेंडेंट इकोनॉमी थी। Livelihood of people was mainly based on agriculture, बिल्कुल सही है यार। अगर ये दो सही है तो all of the above answer होगा। राइट आंसर इसका D is the right answer. D S absolutely absolutely correct है जी।
सी वाली स्टेटमेंट भी एग्जिस्ट करती है, डी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे मूव ऑन करें। Which of the following is not a goal of five year plan? कौन सा फाइव ईयर प्लान का गोल नहीं है? Which of the following is not a goal of five year plan? Growth, land reforms, equity, modernisation. जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। Which of the following is not a goal of five year plan? Growth, land reforms नहीं है यार, ग्रोथ, इक्विटी, मॉडर्नाइजेशन ये तो है। लैंड रिफॉर्म्स फाइव ईयर प्लान के अंदर नहीं आते, इसका राइट आंसर बी होना चाहिए। प्यारे बच्चों इसका राइट आंसर बी होना चाहिए। Economic growth, equitable justice, equitable sorry justice नहीं, इकोनॉमी की ग्रोथ होनी चाहिए, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, इंट्रोडक्शन होना चाहिए मॉडर्नाइज टेक्निक्स का। These are some major goals of five year plans, whereas land reforms are the agrarian reforms that help the help the farmers. ये लैंड रिफॉर्म्स फाइव ईयर प्लान का पार्ट नहीं है। C is the right answer. Capitalist economy is control and operated. आपको पता है दो तरह की, तीन तरह की इकोनॉमीज है, वैसे तो तीन चार इनफाइनाइट इकोनॉमीज आप बोल सकते हो। एक तरह की इकोनॉमी होती है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, एक तरह की होती है सोशलिस्ट इकोनॉमी, एक तरह की होती है कम्युनिस्ट इकोनॉमी, एक तरह की होती है मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी किसका, अगर मैं इसको ए मान लेता हूं, इसको बी मान लेता हूं, तो mixed economy A plus B का कॉम्बिनेशन होती है। जैसे इंडिया की इकोनॉमी एक मिक्स्ड इकोनॉमी है, ये अभी आपके पास सवाल आएगा भी। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी मेजॉरिटी बेसिस पे कंट्रोल और ऑपरेट करी जाती है प्राइवेट सेक्टर से। क्या ये बात सबको समझ आ गई? कैपिटलिस्ट इकोनॉमी मेजॉरिटी बेसिस पे कंट्रोल और ऑपरेट करी जाती है प्राइवेट सेक्टर से, तो राइट आंसर इसका ए होना चाहिए। ए फॉर अहमदाबाद इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Capitalist economy is one in which private sectors own and control properly and demand and supply forces freely work in the market and determine the prices. A is absolutely right. Dash in is an economy in which means of production are used in a manner such that social welfare is maximized. Social welfare को बढ़ाने के लिए सोशलिस्ट इकोनॉमी का यूज किया जाता है और फ्री इकोनॉमी को ही कैपिटलिस्ट इकोनॉमी बोला जाता है। मिक्स्ड इकोनॉमी ए और बी का कॉम्बिनेशन होता है। इसका राइट आंसर बी होगा जी। Socialist economy is the right answer. The dash economic system is being followed in India. याद रखना मार्केट, सॉरी मार्केट नहीं होगा, मिक्स्ड होगा। कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट का मिक्सचर इंडिया के अंदर फॉलो होता है, तो mixed is absolutely absolutely right. In the commune system resources are owned by the community. जैसे China is a communist government, community use करती है, कोई लोकल नेशनल प्राइवेट इंस्टीट्यूशन कुछ नहीं होता वहां, कम्युनिटी, सबका साथ सबका विकास। अब दिया तो ये मोदी जी का डायलॉग है, बट इन रियलिटी कम्युनिटी का मतलब क्या होता है, आपस में जो भाईचारा है वो आपस में यार हम हम मिलकर रिसोर्सेज यूज कर लेंगे। इसमें कम्युनिटी, कम्यून का मतलब कम्युनिटी होता है, कम्यून का मतलब एक भीड़, कम्युनिटी का मतलब एक सेम कॉज के प्रति जो लोग सेम इंक्लाइंड है, सेम आइडियोलॉजी की तरफ इंक्लाइंड है, उसको क्या बोलता है, कम्यून सिस्टम। तो कम्युनिटी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है।
The structure of commune system was such that households were organized into teams. मैं वही बता रहा हूं, ऑर्गेनाइज करते जाते थे टीम्स में, ब्रिगेड्स हुआ करती थी, उनको कम्युनिटी बोलते हैं। Commune system comprises of community, A is the right answer. Dash competition has replaced the policy of quotas and tariffs. Important competition, important है। पहली बात तो कोटा और टैरिफ होता क्या है? कोटा होता है एक तरह का, अ, रिजर्व। जैसे आपको पता है ना हमारे देश में रिजर्वेशन सिस्टम चलती है। रिजर्वेशन सिस्टम क्या है? कोटा सिस्टम ही तो है। इतने परसेंट सीट्स ओबीसी को मिलेंगी, इतनी परसेंट सीट्स एससी एसटी को मिलेंगी, इतनी परसेंट सीट जनरल जनरल वालों के लिए, उसको बोलते हैं कोटा। पहले भी ऐसा हुआ करता था, गुड्स के ऊपर कोटा लगता था, भाई इतना ही अमाउंट ऑफ, इतना ही परसेंटेज आप एक्सपोर्ट कर सकते हो, इतना ही माल बाहर बेच सकते हो, उसको बोलता है कोटा। टैरिफ को बोलते हैं टैक्स रेट। टैरिफ को बोलते हैं टैक्स रेट। भाई कितना एक्साइज ड्यूटी लगनी है, बाहर जाने पे कितना देना पड़ेगा, वापस आने पे अगर इंडिया में इंपोर्ट हो रहा है तो कितना पैसा देना पड़ेगा, इंडिया से एक्सपोर्ट हो रहा है तो कितना पैसा देना पड़ेगा, ये टैरिफ्स के अंदर आता है। तो dash competition has replaced the policy of quotas and tariffs. Right answer is market competition. भाई एक्सचेंज का मतलब फॉरेन एक्सचेंज, डोमेस्टिक का मतलब घर की बात, मार्केट का मतलब फ्री। फ्री मार्केट स्ट्रक्चर ने, मार्केट के कंपटीशन ने रिप्लेस कर दिया कोटाज एंड टैरिफ्स को। ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Tariff is a tax on imports and quota specify the quantity. मैंने बताया टैरिफ एक टैक्स होता है, कोटा एक क्वांटिटी होती है विच कैन बी इंपोर्टेड। तो मार्केट कंपटीशन ने रिप्लेस कर दिया policy of quotas and tariffs को। A is the right answer. Dash is called the dash is called tax और ड्यूटी ऑन इंपोर्ट्स। किसको टैक्स बोलते हैं? अभी मैंने बताया यार, टैरिफ्स को टैक्स बोलते हैं, कोटा को क्वांटिटी बोलते हैं। कोटा को क्या बोलते हैं? क्वांटिटी बोलते हैं, कितना परसेंटेज कहां जाएगा। सिमिलरली टैरिफ को टैक्स बोलते हैं। टैरिफ को क्या बोलते हैं? Tax. Right answer is A is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Which of the following is not a policy initiated under the new economic policy? इनमें से कौन सी पॉलिसी है जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के अंडर एस्टैब्लिश नहीं करी गई? पहली बात तो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी का ईयर लिख लो 1991। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी का ईयर लिख लो 1991, ठीक है जी। अच्छा, इसके अंदर क्या हुआ था? एलपीजी हुआ था, याद रखना, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन ये हुआ था। लाइसेंसिंग तो रिमूव करी गई थी, ये नहीं हुआ था, इसको तो रिमूव किया गया था, अबॉलिश किया गया था। हर चीज पे लाइसेंस चाहिए होता था, लाइसेंसिंग को रिमूव किया गया था, इसलिए A is the right answer. New economic reforms को बोला जाता है LPG, liberalisation, privatisation, globalisation. Licensing को तो अबॉलिश किया गया था, वो इंट्रोड्यूस नहीं हुई थी, वो अबॉलिश हुई थी। A is the right answer. Which of the following was the major occupation on the eve of independence? इनमें से क्या मेजर ऑक्यूपेशन थी on the eve of independence? बिल्कुल सेम था यार, जो ब्रिटिश के समय हालत थी तब on the eve of independence भी वही थी, एग्रीकल्चर हमारी। On the eve of independence 50% of Indian population was earning a livelihood from agriculture. C is the right answer. ठीक है, आपको इनकी क्या बतानी है, डेट्स बतानी है, जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। गुड, अब इनकी डेट्स लिखना शुरू करते हैं हम।
न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी अभी मैंने बताया 1991 में आई। फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस कब हुआ था? 1881 में, ये आपको डेट पता होनी चाहिए। एनसीईआरटी के अंदर ये डेट्स लिखी हुई है। Five, first five year plan कब स्टार्ट हुआ था? First five year plan start हुआ था 1928 में, प्लानिंग कमीशन ने स्टार्ट किया था। Second stage of demographic transition, अभी हमने पता है सेकंड स्टेज कब स्टार्ट हुआ था? It started in 1970। बस अब तो आपको कुछ करना ही नहीं है, आपको तो परोस के दे दिया हलवा, खा लो जी। आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सबसे पहले क्या हुआ था? फर्स्ट ऑफिशियल रिजर्व हुआ था, फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस हुआ था, तो 1881। सेकंड वाला होगा ना, right answer is D is the right answer. सबसे पहले हुआ था सेकंड, फिर हुआ था 1928, फिर हुआ था second stage of demographic transition, फिर हुआ था 1991। ये पहले हुआ था, ये सेकंड हुआ था, ये तीसरा हुआ था और ये चौथा हुआ था। डी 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 इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। शैल वी मूव अहेड? बहुत बढ़िया, राइट आंसर इसका D is the right answer. Okay, आगे मूव ऑन करें। बहुत बढ़िया, good response. Consider the following statements with respect to Indian agriculture and mention the correct combination. Green revolution led to the introduction of new technology. Green revolution मतलब फूड के बारे में एक्सपेरिमेंटेशन चल रहे हैं, बहुत बढ़िया। और ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से ही एचवाईवी सीड्स आए। Green revolution resulted in improvement in oil seeds. देखो यार 1 एंड 2 तो सही है, ऑयल सीड्स का इंप्रूवमेंट नहीं हुआ था, बल्कि पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, आ, कुछ इस प्रकार के पदार्थ आने शुरू हो गए थे, कुछ इस प्रकार के पदार्थ आने शुरू हो गए थे जो, जो नेचुरल फाइबर्स हैं, जैसे ऑयल सीड्स है, <clears throat> सॉरी, जो नेचुरल फाइबर्स है जैसे ऑयल सीड्स, उनको वो खराब होने लग गए थे। तो ऑयल सीड्स का इंप्रूवमेंट नहीं हुआ था, उनको तो डिमोलिश किया जा रहा था, उनको तो इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा था, वो नेगेटिव साइड में जा रहे थे। 1 एंड 2 इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। 1 and 2 A is the right answer. आगे मूव ऑन करें, चलो। India has largest foreign debt in dash currency. यार यूएस डॉलर सबसे ज्यादा ले रखा है इंडिया ने। इंडिया ने largest foreign debt US dollars में ले रखा है। B B B is the right answer. US dollar dominated debt remained the largest component of India's external debt. India ने बाहर के देशों से यार लोन ले रखा होगा, तो इंडिया ने, इंडिया का जो ओवरऑल डेट स्ट्रक्चर है, कितना लोन ले रखा है, उसमें से 52.1% लोन उन्होंने यूएस डॉलर्स के फॉर्म में ले रखा है, इसलिए बी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। क्या आंसर है इसका? B is the right answer. Perfect, B B B is the right answer. If Britain was the ruling, ruling imperial power, आपको पता है इंपीरियलिज्म के अंदर कॉलोनीज होती है, कॉलोनीज होती हैं। तो अगर ब्रिटेन, अगर ब्रिटेन एक तरह की इंपीरियल पावर है, इंपीरियल नेचर है, इंपीरियल पावर को फॉलो कर रही है, तो इंडिया उसके लिए क्या है? अगर ब्रिटेन इंपीरियल पावर को फॉलो कर रही है तो इंडिया उसके लिए क्या है? इंडिया उसके लिए एक कॉलोनी है। Is the right answer. India उसके लिए एक कॉलोनी है, ठीक है जी, A is the right answer.
WTO, World Trade Organization, was established in which year? चलो भाई ये क्वेश्चन मैं पूछ लेता हूं सभी स्टूडेंट से, बहुत बढ़िया। WTO का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? ये मैंने पोल लेना शुरू कर दिया। ए, ये आ गया बी, ये आ गया सी, ये आ गया डी। ये मैंने पोल लेना शुरू कर दिया। When was WTO established? 1996, 2000, 1998 या 1995? जल्दी से बताओ। <clears throat> Sorry, WTO was established in 1995. D, D, D by D, सबका राइट आंसर आ रहा है। गुड गुड एवरीवन। कुछ लोग बोल रहे हैं ए, कुछ लोग बोल रहे हैं डी। एनसीईआरटी का नॉर्मल सा सवाल है, कोई ज्यादा इतना मुश्किल सवाल है नहीं। D is the right answer. The World Trade Organization began its life on 1 January 1995. Trading system in half a century older. Basically trading system उसका बहुत पुराना है, but in reality WTO setup हुआ था 1995 में। इससे पहले 1948 था, जिसको हम क्या बोलते थे, GATT, G A double T, GATT बोलते थे, General Agreement on Tariffs and Trade. वो रूल्स प्रोवाइड करता था, बट गैट को, गैट जो संस्था है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, उसको किसने रिप्लेस किया है? सॉरी, डब्ल्यूटीओ ने किसको रिप्लेस किया है? उल्टा मैं बोल रहा हूं, डब्ल्यूटीओ को रिप्लेस किया है गैट ने, G A double T, D is the right answer. ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। Dash was introduced to increase productivity and self sufficiency in food. Okay, आपको पता है फूड की बढ़ोतरी करने के लिए क्या होता है? Dash was introduced to increase productivity, dash was increase, dash was introduced to increase productivity and self sufficiency. Food में हमें प्रोडक्शन अपनी बढ़ानी है, प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं green revolution. Right answer is B, B, B is the right answer. Green revolution is the right answer. The use of new technology increasing agriculture productivity to enable the country to be self-sufficient in food grains are the features of green revolution. B, यार ये तो बड़ा सिंपल है, फूड की आइटम जब भी बढ़ानी हो ग्रीन रेवोल्यूशन के ऊपर फोकस किया करो, ठीक है। Agriculture and allied products, agriculture and allied products का मतलब एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं वो dash, they account for dash of India total export. ये एनसीईआरटी की फिगर है, ये चेंज होती रहती है ईयर ऑन ईयर, मैं आपको बता रहा हूं ईयर बाय ईयर ये चेंज होती रहती है, बट ये वाली फिगर एनसीईआरटी के हिसाब से हमें रखनी है। इसका राइट आंसर होगा 10%। This sector employs about 50% of the population. Share of agriculture and their allied products is about 10% as per 2011-12, क्योंकि लेटेस्ट सेंसस तभी हुआ था, लेटेस्ट सेंसस तभी हुआ था 2011-12 के अंदर, और 50% से ज्यादा पॉपुलेशन इंडिया की एग्रीकल्चर सेक्टर में है, बट जो शेयर है एग्रीकल्चर और अलाइड प्रोडक्ट्स का वो सिर्फ और सिर्फ 10% है टोटल जीडीपी का। सी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है, 10% is absolutely right. Selling of public sector enterprises, आपको पता है एयर इंडिया ने ऐसा किया, बहुत सारी पब्लिक कंपनीज ऐसा करती हैं, वो अपना ना शेयर्स शेयर्स अपने शेयर्स पब्लिक को बेच देती है, मतलब प्राइवेट प्लेयर्स को। यहां पे पब्लिक का मतलब है प्राइवेट प्लेयर्स, जैसे आप जैसे रिटेलर्स को, मेरे जैसे रिटेलर्स को बेच देती है, या अंबानी को बेच दिए, अडानी को बेच दिए, प्राइवेट प्लेयर्स को, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं उनको बेच दिए।
तो ये जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं अपने शेयर्स पब्लिक को क्यों बेच रही है? उनसे पैसा उठाना चाहती है। ये प्राइवेटाइजेशन का रोल है कि गवर्नमेंट कंपनीज भी अपना अपना शेयर्स बेच के इंडियन पब्लिक को पैसा रेज कर सकती है। इस प्रोसेस को बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। ए ए ए इसका बी, ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब होता है मैं अपनी इन्वेस्टमेंट जनता से ले रहा हूं, मैं गवर्नमेंट कंपनी को अपने शेयर्स अगर मैं जनता या जनरल पब्लिक को बेचता हूं, डिसइन्वेस्टमेंट बोलते हैं इसको। गवर्नमेंट और ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन सेल और लिक्विडेट एसेट्स और subsidiaries. Disinvestment can take in the form of disinvestment और reduction in capital expenditure. Basically यार डिसइन्वेस्टमेंट इसलिए कैरी किया जाता है कि एक पॉलिटिकल, एनवायरमेंटल, स्ट्रेटेजिक। अब एयर इंडिया के साथ तो ये था, एयर इंडिया तो रेवेन्यू ही जनरेट करना इसने बंद कर दिया था। जो एयरलाइन इंडस्ट्री है वो बहुत डिफिकल्ट इंडस्ट्री है, तो डिसइन्वेस्टमेंट एयर इंडिया का इसलिए हुआ क्योंकि कंट्रोल ही नहीं कर पा रही थी गवर्नमेंट, एक्सपेंस पे एक्सपेंस हो रहे जा रहे थे, लॉस मेकिंग यूनिट थी, तो उसने उसका डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया, प्राइवेट प्लेयर्स को बना दिया और एयर इंडिया फिर प्राइवेट प्लेयर्स ने ले भी ली। ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Why there was a need for economic reforms in India? अच्छा यार इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की नीड थी क्यों? फिस्कल डेफिसिट ये तो अभी भी चलता आ रहा है, हमेशा चलता आएगा। Fiscal deficit Indian government, Indian economy face कर रही थी। Fiscal deficit Indian economy face कर रही थी। एडवर्स बीओपी था, मतलब अनफेवरेबल बीओपी था। एक तो होता है एडवर्स बीओपी, एक होता है unfavourable BOP, balance of payment. Price rise हो रहे थे, यस, इन्फ्लेशन दबा के बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन थी। मैं इसके इकोनॉमिक टर्म्स लिख रहा हूं आपको। इंडियन इकोनॉमी के अंदर अगर फिस्कल डेफिसिट होगा तो प्रॉब्लम होगी। अनफेवरेबल बीओपी मतलब एडवर्स बीओपी हमें घातक है, हमारी इकोनॉमी के लिए घातक है। इन्फ्लेशन मतलब राइज इन प्राइसेस हो रहा है, अननेसेसरी राइज इन प्राइस। ये सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व थे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आने के लिए। Right answer is D is the right answer. ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। What percentage of population is employed in agriculture by late. अच्छा ये एनसीईआरटी, दोबारा मैं बता रहा हूं, बार बार मैं बता रहा हूं, ये एनसीईआरटी का डेटा है। अगर एनसीईआरटी का डेटा ढंग से नहीं पढ़ोगे तो फंसने के पूरे पूरे चांसेस हैं, इसलिए एनसीईआरटी की फिगर्स रटी भी होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। क्या बोलना चाह रहा है भाई, कितनी पॉपुलेशन एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयड है एज ऑफ लेट 1990s? इसका राइट आंसर होना चाहिए 65। A is the right answer. 65 population. On the negative side, nearly 65% of the country's population continue to be employed in agriculture even as late as, मतलब एग्रीकल्चर से वो बाहर नहीं निकल रही थी। 65% of the country's population continue to be employed as late as 1990. Right answer is 65 is the right answer. A is the right answer. Which sector was given the main emphasis in the fifth year plan? अब देखो फर्स्ट ईयर प्लान, फर्स्ट से नाइन, मेरे ख्याल से नाइन या टेन ईयर प्लान है टोटल, एक बार इसको रिकॉल करना पड़ेगा। बट ये फिफ्थ फाइव ईयर प्लान जो है ये किसके बारे में था, फोर्थ किसके बारे में था, इसके आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और जब हम इस पर्टिकुलर चैप्टर की बात करते हैं, fourth, fifth, sixth year plans are very important because they majorly talk about industry. The fifth plan focused on rapid development of the core sector covering steel, machine, building, power, coal, petroleum, export oriented industries, consumer goods जैसे शुगर, ड्रग्स, टेक्सटाइल्स, टेक्सटाइल्स मतलब कपड़े। तो यहां पे ना Seventy seventy five percent पढ़ाया है, नहीं सिक्सटी फाइव परसेंट है। इंडस्ट्री इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए था। इंडस्ट्री इसका बिल्कुल सही आंसर है fifth five year plan. Fifth five year plan किसके ऊपर फोकस करता है? स्टील के ऊपर, machine, building, power, coal, petroleum, इन सब के ऊपर फोकस करता है। एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज के ऊपर फोकस करता है। Industry is the right answer. ठीक है जी। What is the main feature of new economic policy? Main feature सारे ही यार एलपीजी है, मेन फीचर तो सब है, ऑल ऑफ द अबव। ठीक है जी। Devaluation employ implies dash in the value of a rupee. Devaluation का मतलब होता है, पहले तो केस समझो, ये मनी एंड बैंकिंग के अंदर मैं समझा चुका हूं। केस ए और केस बी के बारे में बात करते हैं। केस ए बोलता है rupees fifty is equal to one dollar. Case B बोलता है rupees eighty is equal to one dollar. भाई केस ए बोलता है rupees fifty is equal to one dollar, case B बोलता है rupees eighty is equal to one dollar. Devaluation का क्या मतलब होता है? डीवैल्यूएशन का मतलब होता है, देखो डीवैल्यूएशन का मतलब क्या है? डीवैल्यूएशन का मतलब है ए से बी जा रही है सिचुएशन, कंट्री की वैल्यू, वैल्यू ऑफ अ रुपी कम हो रही है। पहले पचास में खरीद सकते थे, अब ज्यादा कमाना पड़ता है, तो हमारी कंट्री की वैल्यू, जो हमारी कंट्री की करेंसी है उसकी वैल्यू डिक्रीज हो रही है in respect of other currencies. A is the right answer. आगे आ जाए, द रिफॉर्म्स। अब आप बोलोगे सर फिफ्टी से एट्टी तो इंक्रीज हो रही है। अरे मूर्ख आदमियों, अगर आपको ध्यान से समझो, आप बहुत लॉजिक लगाओ इसमें, अगर आप इकोनॉमिक्स पढ़ते हो मेरे साथ तो आपको पता होना चाहिए, मूर्खता हमें यहां पे नहीं दिखानी। पचास पहले खर्च करके एक डॉलर आता था, अब अस्सी खर्च करके एक डॉलर आता है। अस्सी रुपए खर्च करके मुझे ज्यादा कमाना पड़ रहा है, दिमाग पे जोर पड़ रहा है, इसलिए fall is the right answer. A इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Shall we move ahead? Fall is the right answer. आगे आ जाए, चलो। Tax reforms are concerned with the reforms in the government taxation and public expenditure policy, collectively known as what? Tax reforms are concerned with the reforms in the government taxation. अच्छा, गवर्नमेंट जो क्या संभालती है? फिस्कल पॉलिसी संभालती है ना। गवर्नमेंट की फिस्कल पॉलिसी होती है, आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी होती है। देखो कैसे घुमा फिरा के क्वेश्चन दे रखा है। गवर्नमेंट टैक्सेशन संभालता है, पब्लिक एक्सपेंडिचर पॉलिसी होती है। अरे है तो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट का काम है मतलब fiscal policy. B is the right answer. The government uses fiscal policy to promote economic growth and reduce poverty. ठीक है जी। पॉलिसी मेकिंग नीड्स व्हाट? सब कुछ चाहिए यार पॉलिसी मेकिंग के अंदर। एक क्लियर वर्जन चाहिए, ठीक है, क्लियर वर्जन चाहिए, स्ट्रेटेजिक ब्लूप्रिंट चाहिए। ब्लूप्रिंट का मतलब प्लान ऑफ एक्शन। भाई अगले पांच साल में क्या करने वाले हो, अगले तीन साल में पॉलिसी कैसे काम करेगी, क्या चाहिए? तीन चार चीजें चाहिए। क्लियर विजन, विजन क्या है इस पॉलिसी का, स्ट्रेटेजिक ब्लूप्रिंट, क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए in future, tactic tools for constant recalibration मतलब चेंजेस, रीस्ट्रक्चरिंग लिख लो, रीस्ट्रक्चरिंग, रिकैलिब्रेशन, रीस्ट्रक्चर करना, रिकैलिब्रेट करना, ये सब होता है constant recalibration. Right answer is D is the right answer. ठीक है जी।
रिकैलिब्रेशन का एक और मतलब होता है अमेंडमेंट करना, मॉडिफिकेशन करना, समय के साथ अपने आप को बदलना, समय के साथ चेंजेस करना, ठीक है। Industrial policy of 1991 was pro private होना चाहिए। देखो यार, इंडस्ट्री पॉलिसी बोलो, प्राइवेटाइजेशन बोलो, प्राइवेट इंडस्ट्रीज को बढ़ावा दिया जा रहा है। गवर्नमेंट खुद सब कुछ नहीं संभाल सकती, ये बात समझो आप। गवर्नमेंट खुद सब कुछ नहीं संभाल सकती। Pro private sector policy is the right answer. Anti private का तो मतलब है प्राइवेट इंडस्ट्री के खिलाफ। ना ना ना, प्राइवेट इंडस्ट्री के खिलाफ तब था जब 1990 के पहले की अगर बात करो, बट 1991 के 1991 एलपीजी के बाद की बात करो, आफ्टरवर्ड्स अगर बात करो तो आफ्टरवर्ड्स आपको पता होना चाहिए क्या था। आफ्टरवर्ड्स के अंदर, आफ्टरवर्ड्स के अंदर प्रो प्राइवेट सेक्टर पॉलिसी थी, तो B is the right answer. Anti public, pro public, public का इसमें कोई रोल नहीं है, प्राइवेट सेक्टर का रोल है, प्रो पब्लिक थी। 1991 focus to liberalise the economy by removing bureaucratic hurdles, licenses, हर चीज के लिए अप्रूवल चाहिए होता था, अब नहीं चाहिए। Role of public sector was limited, अब रोल ऑफ पब्लिक सेक्टर को लिमिट कर दिया गया, सिर्फ रेलवेज या arms and forces public sector के हाथ में थे, बाकी सारे सेक्टर ओपन कर दिए गए थे कि भाई प्राइवेट प्लेयर्स भी इसमें बिजनेस कर सकते हैं। पहले पता है आपको एजुकेशन भी सिर्फ पब्लिक सेक्टर में थी, फिर उसको लिबरलाइज करा गया, अब एजुकेशन प्राइवेट स्कूल्स भी होते हैं, प्राइवेट कॉलेजेस भी होते हैं, समझ गए। India has adopted dash policy of economic development since 1991। Restrictive तो नहीं है, रिस्ट्रिक्शंस को हटाया जा रहा था, स्ट्रिक्टनेस को हटाया जा रहा था, लीनियंसी करी जा रही थी। पिछली बार हमने क्या पढ़ा, ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स होती हैं तो स्ट्रिक्टनेस होती है, बट जब इनको रिमूव करा जाए तो उन स्ट्रिक्टनेस को लीनियंट करा जाता है। इसका राइट आंसर होगा लिबरल। भाई लिबरलाइजेशन का मतलब क्या होता है, इकोनॉमिक पॉलिसीज को रिलैक्स करो, गवर्नमेंट की रेगुलेशन को रिलैक्स करो, रिड्यूस करो। कोई भी नहीं चाहता यार उसके काम में पोक होता रहे, कोई भी नहीं चाहता कि उसके काम में पोक होता रहे, तो relaxation, reduction in government regulations. क्या ये बात सबको समझ आई? क्या ये बात सबको समझ आई? कोई भी नहीं चाहता यार उसके काम में कोई भी हल्की सी भी पोकिंग हो, हर कोई चाहता है इंडिपेंडेंट, रिलैक्स होके, रिलैक्स होके काम करना। तो राइट आंसर इसका होना चाहिए लिबरल पॉलिसी अडॉप्ट करी गई 1991। एट प्रेजेंट, ठीक है जी, आगे मूव ऑन करते हैं। At present there are only dash industries under the compulsory licensing. जैसे मैंने अभी बताया कि आपको गवर्नमेंट की प्रायर, गवर्नमेंट की प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी अगर आपको इन इंडस्ट्रीज के अंदर वेंचर करना है। राइट आंसर क्या होगा इसका? 6 राइट आंसर होगा। At present there are only 6 industries under the compulsory licensing. कौन कौन सी है वो इंडस्ट्रीज एक बार देख लो, एक बार वो इंडस्ट्रीज कौन कौन सी है एक बार जल्दी से देखो। सबसे पहले तो यार आपके distillation and brewing of alcoholic drinks ये आता है, पर यार इसके अंदर भी, अच्छा इसके अंदर गवर्नमेंट का स्पेशल लाइसेंस आपको जरूरत पड़ेगी, इसके अंदर गवर्नमेंट की स्पेशल लाइसेंसिंग की आपको जरूरत पड़ेगी। अगर आप अल्कोहलिक, अल्कोहलिक ड्रिंक्स बनाते हो, उनको बेचते हो, आपको पता है ना गवर्नमेंट की जरूरत इसलिए पड़ेगी। अब अल्कोहल मतलब बार का लाइसेंस लेना पड़ता है गवर्नमेंट से, तो एक इसके आ गया कंपलसरी लाइसेंसिंग के अंदर आ गया। सिगार्स और सिगरेट्स अगर बेचनी है या मैन्युफैक्चर करनी है, इलेक्ट्रॉनिक एरोस्पेस डिफेंस इक्विपमेंट बनाने हैं, इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिवनेस बनाने, हजार्डियस केमिकल जैसे न्यूक्लियर के साथ अगर आपको काम करना है, ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल का, ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल का बिजनेस करना है, तब भी आपको गवर्नमेंट की प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी, इनके लाइसेंसिंग आते हैं। ये छह इंडस्ट्रीज काफी इंपॉर्टेंट है, प्लीज एक बार इसको लिख लेना यार। ये छह इंडस्ट्रीज काफी काफी इंपॉर्टेंट है। At present there are six industries under compulsory licensing, वो सिक्स इंडस्ट्रीज का मैंने आपको यहाँ पे नाम बता दिया। आगे मूव ऑन करें, great proletarian culture revolution was introduced under the leadership. अच्छा, कल्चर रेवोल्यूशन बोलते हैं इसको यार, छोटी सी बात बताऊं, इसको क्या बोलते हैं? कल्चर रेवोल्यूशन। ये कौन से, किसके लीडरशिप के अंडर आया था? इसका राइट आंसर होना चाहिए माओ जेडोंग। ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। कल्चर रेवोल्यूशन बोलते हैं नॉर्मली इसको। Formally known as the great proletarian culture revolution was a social, यार ये सोशियो पॉलिटिक मतलब socio behaviour, socio political movement था, सोशियो पॉलिटिकल मूवमेंट था ये इन चाइना। मेन गोल क्या था भाई? चाइनीज कम्युनिज्म को प्रिजर्व करना, कैपिटलिस्ट और ट्रेडिशनल एलिमेंट्स को प्रिजर्व करना, कैपिटलिज्म को दूर रखना देश से, अपने जमीर से, अपने कम्युनिटी के बेस से, और कम्युनिज्म को प्रमोट करना। ये माओ जेडोंग का मेन आइडिया था through, through great proletarian culture revolution. Culture का मतलब होता है भाई बढ़ावा दो, हम जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, उसको बोलते हैं कल्चर रेवोल्यूशन। ठीक है जी। गुड इवनिंग एवरीवन, क्या हाल है आप सभी के? एक बार सुन पा रहे हो तो थम्स अप कर देना, एक बार बोल दो जल्दी से yes sir, everything is audible, everything is crystal clear, so that we can start with the session. Yes, perfect perfect perfect. Hello hello hello, very good evening everyone. Hi Isha, Yash, Ashutosh, Payal, सभी स्टूडेंट्स अपने फ्रेंड्स में ये सेशन शेयर कर देना। ये इकोनॉमिक्स के डोमेन का CUET के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आज हम करने जा रहे हैं। इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट से हमने स्टार्ट किया था, यूनिट वन जो है उसका है डेवलपमेंट फेज, डेवलपमेंट 1947 से लेकर 1990 में क्या हुई। एलपीजी के बारे में हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में। आज हम पढ़ने वाले हैं आपका current challenges facing Indian economy. ये यूनिट टू है। There are in totality unit three units of IED. कितने यूनिट्स हैं भाई? थ्री यूनिट्स हैं I.E.D के। एक बार बोल दो yes sir, everything is audible, so that we can begin with the session. बहुत बढ़िया, everything is audible, everything is crystal clear. एक बार बोल दो yes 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 yes, perfect perfect perfect. Hi Isha, hi Vibha, क्या हाल है आप सभी के? I hope all of you doing fantastic. Session को बिगिन करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप सबके सामने है। आपको पता है हम क्या कर रहे हैं इकोनॉमिक्स के IED, money and banking, government budget, BOP, macro हमने इन शॉर्ट यार पूरी कंप्लीट कर ली थी। Macro economics we had already completed, हमने मैक्रो इकोनॉमिक्स ऑलरेडी पूरी की पूरी कंप्लीट कर ली थी। अब हम करने वाले हैं I.E.D, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इसके थ्री यूनिट्स हैं। First unit we have already completed, ये सेकंड यूनिट है। ये सेकंड यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कई सारे सवाल मैं आपके पास लेके आया हूं। सबसे पहला क्वेश्चन आप सबके स्क्रीन पर ये रहा, बहुत बढ़िया।
Very good evening everyone. Session को बिगिन करते हैं without any further delay. Let's start, let's start. क्या बोल रहे हैं? The people who frequently move in and out of the poor section are called. जो फ्रीक्वेंटली मूव इन करते हैं, मूव आउट करते हैं, मतलब पुअर की कैटेगरी में आ भी जाते हैं फिर वहाँ से निकल भी जाते हैं, उसको बोलते हैं people who frequently move in and out of the poor section are called churning poor, hidden poor, major poor या नन ऑफ these. जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। यस, रैपिड फायर। आज यार इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का जो हम चैप्टर कर रहे हैं ना, इसके अंदर तो रैपिड फायर ही करने बनते हैं। रैपिड फायर क्यों? क्योंकि मैं अप्रोक्सीमेटली आपके पास 50, 60, 70 क्वेश्चन लेके आया हूं, इन सबका आंसर जल्दी देंगे और सारा रट्टाफिकेशन है, कुछ नहीं है, सिर्फ डेफिनेशन रटनी है, समझने वाला बहुत कम है, रटने वाला बहुत ज्यादा है। ठीक है जी, चर्निंग पुअर इसका बिल्कुल सही आंसर है। Churning poor are those people who go in in and out of the poverty very fast. For example small farmers, seasonal workers, ये चर्निंग पुअर्स की कैटेगरी में आते हैं। ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे मूव ऑन करें। हाय प्रियांशु, शिंजो, आशुतोष, निशा, तनिष्का, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Right answer is churning poor is the right answer. When was food for work programme? ये work food for work programme मतलब <coughs> सॉरी, काम करोगे तो पैसा मिलेगा। पहले, पहले क्या बहुत बार तो आपने दुनिया में यार लोग देखे होंगे जो काम ही नहीं करना चाहते। भाई काम ही नहीं करोगे तो पैसा कैसे मिलेगा? तो मनी फॉर वर्क का कॉन्सेप्ट रिप्लेस करके फूड फॉर वर्क, इसको national food for work programme बोला जाता है, N F W P, national food for work programme इसको बोला जाता है। अगर काम करोगे तब खाना मिलेगा। Mid day meals is a pure pure example of such case. क्यों मिड डे मील्स याद है सबको क्या होती है? मिड डे मील्स के अंदर आपके पास अगर आप पढ़ोगे तब जाके दोपहर को खाना मिलेगा। इसलिए माँ बाप ने अपने बच्चों को पढ़ने भेज दिया कराया, अपने बच्चों को पढ़ने भेज दिया करते थे स्कूल्स के अंदर, ताकि भाई इनको एक टाइम की मील एटलीस्ट मिल जाएगी और वो मील्स घर वालों को नहीं बनानी पड़ेगी। मिड डे मील का असली कॉन्सेप्ट ये है, मैं आपको वही बता रहा हूं, मिड डे मील का असली कॉन्सेप्ट ये है। When was food for work programme started? तो फूड फॉर वर्क प्रोग्राम भी यही बोलता है, काम करोगे तो खाना मिलेगा। राइट आंसर इज सी, इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। C 2004 is absolutely right. National Food for Work Program was launched by Minister of Rural Development, Central Government on 14 November, 14th of November 2004. क्या ये बात सबको समझ आ गई? कोई प्रॉब्लम नहीं है। 2004 is the right answer. Let's move ahead, let's move ahead. बहुत बढ़िया। Which of the following is not a source of high, high, uh, which of the following is not a source of health expenditure? आपको पता है इनमें से क्या सोर्स नहीं है हेल्थ एक्सपेंडिचर का? अच्छा, प्रिवेंटिव मेडिसिन, देखो किसी भी प्रकार की मेडिसिन आप लोगे वो आपका सोर्स होता है हेल्थ एक्सपेंडिचर का, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। बट मेडिसिन के भी कई मल्टीपल प्रकार होते हैं, जैसे प्रिवेंटिव मेडिसिन। प्रिवेंटिव मेडिसिन का मतलब क्या होता है? आप मेडिसिन ले रहे हो किसी भी डिसीज को प्रिवेंट करने के लिए, नंबर वन। एक होता है क्यूरेटिव मेडिसिन, मतलब आपको कैंसर हो गया उसको क्यूरेट करने के लिए, या कोई डिसीज हो गया उसको क्यूरेट करने के लिए मेडिसिन ली जाती है, उसको बोलते हैं क्यूरेटिव मेडिसिन।
तीसरा हो गया इंटरिम मेडिसिन। अच्छा आपको बताता हूं इंटरिम मेडिसिन क्या होती है। एक ऐसी मेडिसिन जो डायग्नोसिस से पहले ली जाए। कभी-कभी क्या कहता है डॉक्टर, आपको कहता है कि कल आपका सीटी स्कैन होने वाला है, तो ये दो दवाइयां लेके आना घर से, कल रात को, आज रात को ले लेना दवाई, इन दोनों दवाइयों को आज रात को ले लेना और कल 11 बजे सुबह सीटी स्कैन करवाने आ जाना। उस मेडिसिन को जो आज रात को आप दो मेडिसिन ले रहे हो उसको बोलते हैं इंटरिम मेडिसिन। एक ऐसी मेडिसिन जो डायग्नोसिस पर्पसेस के लिए काम आ रही है। अब आपका कल सीटी स्कैन हुआ, पता लगा कोई आपको बीमारी नहीं है। आपका कल सीटी स्कैन हुआ, पता लगा आपको कोई बीमारी नहीं है। इसका मतलब यह है ये वाली जो, ये वाली जो पर्टिकुलर मेडिसिन है जिसको हम इंटरिम मेडिसिन बोलते हैं, इसका कोई रोल नहीं है। इसका रोल पॉजिटिव हो भी सकता है, अगर डायग्नोज निकल के डिसीज निकल गया तो फिर हम बाकी प्रिवेंटिव मेडिसिन लेंगे, क्यूरेटिव मेडिसिन लेंगे, सोशल मेडिसिन लेंगे। बट इंटरिम मेडिसिन का मतलब यह है डायग्नोसिस से पहले जो मेडिसिन आपको खानी पड़ रही है, इसका मतलब यह है डायग्नोसिस से पहले जो मेडिसिन खानी पड़ रही है वो हेल्थ एक्सपेंडिचर में नहीं आएगी, क्योंकि इन रियलिटी हेल्थ एक्सपेंडिचर अभी हुआ नहीं है। सोशल मेडिसिन भी आती है आपकी। तो 1 2 3 ये, ये सारी की सारी आपकी हेल्थ एक्सपेंडिचर के अंदर आती है, सी नहीं आती। The various forms of Indian of health expenditure are preventive, curative and social. Preventive is for prevention of a particular disease. Curative is expenditure for curing an existing disease. Social is to create awareness among people about diseases. ठीक है जी, right answer is C is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Which level of education takes the major share of total expenditure by the government? Okay जी, तो यार कौन सी level of education maximum share लेती है टोटल एक्सपेंडिचर का बाय द गवर्नमेंट? आपको पता होना चाहिए, इस एजुकेशन को बोलते हैं एलिमेंट्री एजुकेशन, जो आपकी eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth class को बोलते हैं। उनको जो एट्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की आपकी एजुकेशन होती है उसको एलिमेंट्री एजुकेशन बोलते हैं। इसका right answer B is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Sources of, sources of human capital formation क्या होता है? Sources of human capital formation क्या होता है? जल्दी से बता दो राइट आंसर क्या होगा। ह्यूमन ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन के सोर्स क्या है? ह्यूमन कैपिटल फॉर्म कैसे होती है? पहली बात तो ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन का मीनिंग समझते हैं। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन का मतलब होता है addition to the overall skill, overall ability of the human capital of a country. Human capital का यहां पे बताऊं क्या है, जो इंसान होते हैं वो एक तरह का रिसोर्स है, उनसे आप काम करवा सकते हो। बोलो यस और नो, काम करवा सकते नहीं करवा सकते? बहुत बहुत आराम से करवा सकते हैं काम। तो यहाँ सोर्सेज, यहाँ पे sources of human capital formation का मतलब यही होता है कि किस तरह से ह्यूमन को डेवलप किया जा सकता है। क्या अगर मैं ह्यूमन के एजुकेशन के ऊपर इन्वेस्टमेंट करूं उससे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन होगा? इसका आंसर है यस, 100% होगा। क्या इन्वेस्टमेंट मैं करूं हेल्थ पे ह्यूमन की, क्या उससे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन रहेगा? हाँ रहेगा भाई, तंदुरुस्त आदमी रहेगा तभी तो काम कर पाएगा। A healthy mind rides in, a healthy mind resides in a healthy body. तो हेल्थ भी जरूरी है, एजुकेशन भी जरूरी है। Investment in the on job training, on job training का मतलब क्या होता है? स्किल लेवल पे ट्रेनिंग।
ऑन जॉब लेवल का ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है? ऑन द जॉब ट्रेनिंग का मतलब होता है स्किल लेवल पे ट्रेनिंग। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए D is the right answer. D for Delhi इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। और भी सोर्सेज ऑफ पढ़ लो यार, ये सारे sources of capital, sources of human capital पढ़ लो, जैसे इन्वेस्टमेंट ऑन एजुकेशन अगर हो, investment on health, information, on the job training, off the job training, migration पे भी अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो वो भी ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर आएगी। डी इसका राइट आंसर है। आगे मूव ऑन करें, लेट्स मूव अहेड। चलो जी, indicator of growth of education sector. आपको पता है एजुकेशन सेक्टर ग्रो कर रहा है, ये किस, इस चीज को हम जज कैसे करेंगे, कैसे जज करेंगे? लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट से, मतलब कितना आदमी एक साल में जीता है या कितनी उसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, कितने उम्र वो उसकी होगी और कितने उम्र में वो मरेगा, कितने टाइम वो जिएगा। क्या इससे एजुकेशन सेक्टर जज हो सकता है? हो ही नहीं सकता। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, इसका मतलब वो रेट होता है, uh, the rate at which the children less than 1 year of age die, the children die at a young age, infant में ही उनकी अगर मौत हो जाए उसको बोलते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। कितने परसेंट ह्यूमन पॉपुलेशन की रेट, कितने परसेंट ह्यूमन पॉपुलेशन की डेथ इन्फेंट स्टेज पे ही हो जाती है, उसको बोलते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। और इन्फेंट को क्या डिफाइन किया गया है? Less than 1 year of age. और एक होता है लिटरेसी रेट। तो राइट आंसर इसका होना चाहिए C for Calcutta is the right answer. सिर्फ लिटरेसी रेट बताएगा भाई कितने लोग पढ़े लिखे हैं। केरला का हाईएस्ट लिटरेसी रेट है और मेरे ख्याल से recently Kerala has achieved the target of achieving, uh, Kerala has recently achieved the target of 100% literacy rate in its state. तो एजुकेशन सेक्टर में ये पता लगेगा भाई कितने लोग पढ़े लिखे हैं, कितने लोग पढ़ना चाह रहे हैं। C is the right answer. ठीक है जी। Literacy rate is an important indicator of education achievement in a country. This is because of, of the fact that the majority of country's population is not able to continue their education till this age. Literacy rate का मतलब सिर्फ और सिर्फ लिटरेसी रेट का, रेट का मतलब, लिटरेसी रेट का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि 10th पास कर ली काम हो गया। Higher will be the achievement of the country in terms of education. अगर आप हायर एजुकेशन करते हो, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो, तो वो लिटरेसी रेट में ऐड होती है। C is the right answer. Yes. Which of the following is not a means. अच्छा, अभी हमने पढ़ा था, क्या इनमें पूछ रखा है, ये नॉट पे हाईलाइट करो। Which of the following is not a means of human capital formation? Improving technical knowledge, इससे तो ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेट होगी, बनेगी। यस और नो? ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन बढ़ेगी इससे, तो यार ये तो है डेफिनेटली ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन ये है। साइज ऑफ बिजनेस अगर बढ़ाएँगे उससे ह्यूमन कैपिटल को ज्यादा मौका मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। इन शॉर्ट एम्प्लॉयमेंट मिलेगी तो ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन को वो, अ, सप्लीमेंट करेगा, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में हेल्प करेगा, नुकसान नहीं करेगा। इंक्रीजिंग कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, मैं आपको बताता हूँ यार, cost of production human capital formation से रिलेटेड कहीं से लेकर कहीं तक भी नहीं है।
भाई टेक्निकल नॉलेज बढ़ा रहे हो, मान लिया भाई ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन होती है। साइज ऑफ बिजनेस बढ़ा रहे हो, बहुत अच्छी बात है, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन होगी। सोशल आउटलुक, मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहे हो, धक्यानुसी सोच नहीं रख रहे, अब मॉडर्न अप्रोचेस रख रहे हो, मॉडर्न सोच रख रहे हो, उसको बोलते हैं चेंजिंग सोशल आउटलुक्स। इससे भी आपकी ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन बढ़ने वाली है। सी एक ऐसा है जिससे नहीं बढ़ेगी, right answer is C is the right answer. जिस जिस स्टूडेंट का सी है उसका आंसर बिल्कुल सही है। यहाँ पे नॉट के बारे में पूछा हुआ है, not a means of human capital formation, तो सी इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे चलें, which of the following is not an indicator. यहाँ पे जो नॉट वाले सवाल है काफी इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार करेंगे। Which of the following is not an indicator of educational education level. Okay, enrolment rate definitely education level को ही इंडिकेट करता है। एनरोलमेंट रेट मतलब कितने लोग एनरोल्ड है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, चाहे वो कॉलेजेस हो, चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल्स हो, चाहे वो प्राइवेट स्कूल्स हो। एनरोलमेंट रेट का मतलब अगर मान लो दस हजार बच्चे हैं तो दस हजार स्टूडेंट्स में से कितने स्टूडेंट, दस हजार चिल्ड्रन में से कितने स्टूडेंट्स हैं। मान लो सिर्फ और सिर्फ नौ हजार ही पढ़ने जाते हैं स्कूल में, पढ़ने लिखने जाते हैं, तो वो एनरोलमेंट रेट के अंदर आएगा। प्यूपिल टू टीचर रेशो मतलब एक टीचर कितने लोगों को केटर कर रहा है, कितने स्टूडेंट्स को केटर कर रहा है। पता लगा वन टीचर, अब तो खैर ऑनलाइन का जमाना है यार, अब तो एडटेक आ गया है। पहले वन टीचर अगर थर्टी थर्टी फाइव को केटर करता था, that was the pupil teacher ratio which used to show कि एजुकेशन लेवल क्या है। जितना एक टीचर अगर मान लो हजार बच्चों को केटर कर रहा है तो वो अच्छी बात नहीं थी। कम लोगों को, कंसाइज लोगों को, प्रिसाइज लोगों को, लिमिटेड लोगों को केटर करने से उनके डाउट जल्दी सॉल्व होंगे, उनके ऊपर अटेंशन ज्यादा दी जाएगी। तो प्यूपिल टीचर रेशो कम से कम रखा जाए तो बेटर माना जाता था पहले। अब ऑनलाइन के आने के बाद कॉस्ट पे जाते हैं स्टूडेंट्स, जितनी कम कॉस्ट होगी उतना बेटर होने वाला है। अब एक टीचर हजारों के लाखों स्टूडेंट्स को पढ़ा सकता है at one point of time. Life expectancy, यार इसका कोई भी रिलेशन नहीं है, ये सेम चीज अभी हमने पढ़ी। कितने इयर्स ऑफ स्कूलिंग हुआ इसका, इसका ये एक इंडिकेटर है एजुकेशन लेवल का। प्यूपिल टू टीचर रेशो ये डेफिनेटली एक इंडिकेटर है एजुकेशन लेवल का। एनरोलमेंट रेट ये भी है, बट यहाँ पे जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, कितना साल आदमी जिएगा, उसकी एक्सपेक्टेड लाइफ क्या है, उसको बोलेंगे life expectancy. B is the right answer, B is absolutely absolutely right. Life expectancy is a statistical measure of the average time an individual expected to live based on year of its birth, current age, other demographics factors like sex. Right answer is life expectancy कहीं से भी एजुकेशन सेक्टर या एजुकेशन लेवल से रिलेटेड नहीं है। लॉजिक समझ आ गया? चलो भाई अब रैपिड फायर खेलना शुरू कर रहे हैं। ये सेम चीज अभी हमने पढ़ ली। Stock of what? Stock of skill, ability, expertise, education, knowledge एक नेशन में at a point of time is known as human capital. D is the right answer. D D D इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे आ जाए। Human capital formation is the process of adding to the stock. यार हम ना ह्यूमन कैपिटल के ओवर टाइम पे ऐड कर रहे हैं। ओवर टाइम मतलब during a tenure, over a gradual period of time. Yes Pradeep, I am watching live chat, what happened to you?
Yes Pradeep, what are you testing me on? आप मेरे को किस बारे में टेस्ट कर रहे हो? मैं आपकी लाइव चैट पढ़ रहा हूं प्यारे बच्चों। चलो, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन एक प्रोसेस है जिसमें ह्यूमन कैपिटल में एडिशन होता है। फॉर्मेशन का मतलब ऐड करना, डिलीट करना नहीं। एडिंग, एडिंग, एडिंग। देखो, रिडक्शन का मतलब कम करना, कंसिस्टेंसी का मतलब समानता, कंसिस्टेंसी का कोई रोल नहीं है यहाँ पे, एलिमिनेशन का कोई रोल नहीं है, एलिमिनेशन का मतलब निकालना। डी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है जी। D is the right answer. The dash causes overall backwardness of the Indian economy. आपको पता है इंडियन इकोनॉमी तब नहीं चल पाएगी जब पैसा नहीं होगा जेब में। जब पैसा ही नहीं होगा तो क्या कर लेगा आदमी, का, क्या कर लेगा व्यक्ति? The dash causes overall backwardness of Indian economy. Right answer is, बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे अनएम्प्लॉयमेंट कॉजेज, पॉवर्टी कॉजेज। अरे यार, असली जड़ स्कैरसिटी ऑफ कैपिटल है। अगर देश के पास कैपिटल ही नहीं होगी, ये मैक्रो लेवल पे बात किया करो आप, Indian economic development macro level पे बात किया करो। मतलब उसका मतलब क्या होता है? अनएम्प्लॉयमेंट डेफिनेटली बैकवर्डनेस क्रिएट करती है, हम मानते हैं। पॉवर्टी से भी बैकवर्डनेस क्रिएट करती है, मानते हैं। ये सब किसका जड़ है पता है? ये सब जड़ है कैपिटल ना होने का। अल्टीमेटली अगर कैपिटल नहीं होगी तो खाक काम करेगी इंडियन इकोनॉमी। कैपिटल मतलब पूंजी, कैपिटल मतलब पैसा, पैसा ही नहीं होगा तो कौन सी एम्प्लॉयमेंट, कौन सी पॉवर्टी, कुछ नहीं होगा। तो right answer is A is the right answer. Scarcity of capital और capital deficiency causes overall backwardness of an economy, especially in a country like India जो कि डेवलपिंग स्टेज पे है या अंडर डेवलप्ड स्टेज पे है। अंडर डेवलप्ड स्टेज पे इंडिया नहीं है, बट अंडर डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलपिंग कंट्रीज या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर कैपिटल होना बहुत जरूरी है, क्योंकि कैपिटल ही हमारी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग डिसाइड करता है। A is the right answer. ठीक है जी। Dash acts as an impediment to India's economic development. बहुत अच्छा है यार, इंपीडमेंट का मतलब होता है रुकावट। तो इंडिया की इकोनॉमिक डेवलपमेंट में क्या रुकावट पैदा कर रहा है? आप बोलोगे अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी, ये सब आंसर सही है, बट बेटर आंसर कौन सा है? मास इलिटरेसी। अगर जितने ज्यादा से ज्यादा लोग अनपढ़ रहेंगे उतना इंपीडमेंट होगा, इंडिया की इकोनॉमिक डेवलपमेंट कम होगी। Right answer is C is right answer. Mass illiteracy acts as an impediment to India's economic development because literacy depend develops. Literacy से क्या होता है, एक आदमी की सोचने की क्षमता, एजुकेशन, इकोनॉमिक डेवलपमेंट वो बेटर होती है और बाकी रिसोर्सेज का असली यूटिलाइजेशन उसको करना आता है। इसलिए right answer is C, mass literacy is the right answer. C C C इसका बिल्कुल सही आंसर है। Dash is major source of human capital. आपको पता है हेल्थ, यहां पे टैक्सेस मत बोल देना कि भाई टैक्सेस भी तो चाहिए होते हैं ह्यूमन को ग्रो करने के लिए। अरे हेल्थ इज वेल्थ वाला केस है। क्या है, लिख लो, health is wealth. A good mind resides in a good body. अगर एक अच्छा माइंड तभी काम कर पाएगा जब उसकी बॉडी स्वस्थ होगी। तो right answer is C is the right answer.
ठीक है जी। There is an old saying, a sound mind in a sound body. Expenditure on health makes a man more efficient, therefore more productive and thus enhances the human capital. C is the right answer. Significance of human capital was recognized. आपको पता है सेवेंथ फाइव ईयर प्लान के अंदर ह्यूमन कैपिटल के बारे में चर्चा हो रखी है, इसे इसका राइट आंसर होगा seventh. Traditional sources of rural credit in India are what? Money lenders, traders, relatives, friends से पैसा उठा लिया, ये सब ट्रेडिशनल सोर्स हैं। ये एडवांस सर जी प्लीज आप मत बताइए प्लीज। प्रदीप रैपिड फायर खेलेंगे, इनमें इतना कुछ ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं है, रैपिड फायर खेलेंगे। आप सभी स्टूडेंट सेशन को जल्दी से जल्दी लाइक करो। ट्रेडिशनल सोर्सेज और मॉडर्न सोर्सेज में फर्क समझो। मॉडर्न सोर्सेज होते हैं रूरल क्रेडिट। रूरल क्रेडिट का मतलब जो गाँव में क्रेडिट मिलता है, उधार मिलता है। तो लोग इतना ज्यादा ना इंस्टीट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर, नाबार्ड के ऊपर, बैंक्स के ऊपर भरोसा नहीं करते रूरल एरियाज में। उन्हें मनी लेंडर्स पे ज्यादा, उन्हें कहते, उनको कहते हैं यार कौन जाएगा बैंक के पास, कौन जाएगा गवर्नमेंट के पास, वहां तो मुझे ज्यादा खतरा रखता है। They are scared of the banking institution, they are scared of the institutional investors या इंस्टीट्यूशनल मनी लेंडर्स। उनको आपस में जो बात करें ना मनी लेंडर या ट्रेडर या दोस्त यार या रिलेटिव्स, उनसे पैसा लेने में ज्यादा कंफर्टेबिलिटी लगती है। तो ये ट्रेडिशनल सोर्सेस के अंदर आता है। D is the right answer. ये बस गांव, ये बस गांव का एक ट्रेड बोल सकते हो और कुछ नहीं। रूरल एरिया का बस एक ट्रेड है और कुछ नहीं है। ये all of the above is right answer. ठीक है जी। An academy established for rural propensity, pro, sorry, for rural prosperity is known as what? Okay, ये रिसेंटली यार अनाउंस हुई है, इसको बोलते हैं Jamshedji Tata national virtual academy. D इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। इसका राइट आंसर होना चाहिए D for Delhi, Jamshedpur, sorry Jamshedji Tata national virtual academy. इस ये किसने बताई है? अच्छा, और भी, और भी ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं, उनको पढ़ते हैं। M S Swaminathan research foundation, ये चेन्नई में लोकेटेड है। फिर सर, सर रतन टाटा ट्रस्ट जो मुंबई में लोकेटेड है, इन दोनों ने मिलकर Jamshedji Tata national virtual academy for rural prosperity, मतलब ये जो रूरल एरियाज है उनका भी विकास होना चाहिए, उनकी भी ग्रोथ होनी चाहिए, प्रॉस्पेरिटी को अटेन करना चाहिए। इसका right answer is D is the right answer. The reason of distress sale is what? आपको पता है रीजन ऑफ डिस्ट्रेस सेल का मतलब क्या होता है? लोग परेशानी में आकर सेल इतनी क्यों कर रहे हैं? क्योंकि फार्मर्स को यार इमीडिएटली कैश चाहिए होता है फॉर पेइंग डेट्स। तो वो बोलते हैं भाई जिस अमाउंट में भी मिल रहा है ना। यस आशुतोष, कल से बीएसटी की क्लास रेज्यूम हो जाएगी। यस प्रांजल, आशुतोष, कल से बीएसटी की क्लास यूट्यूब पे आपकी रेज्यूम हो जाएगी, don't worry at all. Distress sales का मतलब होता है फार्मर बोलता है भाई जिस भी अमाउंट जिस भी रेट पे मिल रहा है बेच डाल, मुझे इस समय कैश की अर्जेंट नीड है। The reason for distress sale is farmers need cash immediately for paying debts, बिल्कुल सही है जी। हाई स्टोरेज कॉस्ट, मैं आपको बताता हूं, ये डेफिनेटली यार फार्मर्स को हाई स्टोरेज कॉस्ट देनी पड़ती है। वो कहते हैं जितनी जल्दी माल बिके उतना बेटर है, वरना मेरी स्टोरेज कॉस्ट बहुत ज्यादा लग रही है। लैक ऑफ स्टोरेज फैसिलिटीज, खुद के इनके गोदाम होते नहीं है। Right answer is all of the above is right answer.
डी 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 इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। A distress sale is made when seller is going through financial pressure and is in dire need of funds to meet urgent requirements. तो उस केस में यार डिस्ट्रेस सेल का तो वही सिचुएशन होती है ना भाई, सर दर्द हो रहा है, जल्दी सेल करवाओ इनकी, जल्दी सेल खत्म करवाओ, उसको बोलते हैं डिस्ट्रेस सेल्स। ये तब होती है जब सेलर एक फाइनेंशियल प्रेशर से जा रहा हो। फाइनेंशियल प्रेशर से क्यों जा रहा होगा? उसको इमीडिएटली कैश चाहिए अपने उधार चुकाने के लिए, उसकी स्टोरेज कॉस्ट बहुत ज्यादा, उसके पास खुद का कोई गोडाउन नहीं है, ये सारे उसके फैक्टर्स हैं। All of the above is the right answer. Good. Indian agriculture exhibits a considerable amount of what? अच्छा आपको पता है इंडियन एग्रीकल्चर के अंदर अंडर एम्प्लॉयमेंट भी है, डिस्गाइज्ड एम्प्लॉयमेंट भी है। इनकी डेफिनेशन अब हम पढ़ने वाले हैं। अंडर एम्प्लॉयमेंट, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, ये दोनों है यार। Right answer is Indian agriculture exhibits a considerable amount of underemployment and disguised employment. Farmers in large number of each having limited and limited and limited land resources. ये बोलना चाह रहे हैं फार्मर्स ना जिनके पास लिमिटेड लैंड रिसोर्सेज होता है वो खुद कहीं ना कहीं काम कर रहे होते हैं, उसको बोलते हैं under employment. They are working on a limited piece of land resulting in disguised unemployment and underemployment. ए इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Credit taken for a period of 15 years, यार ये तो लॉन्ग टर्म में आएगा, 15 साल मतलब लॉन्ग टर्म होता है। C is the right answer. मैंने अभी बताया जैसे मनी लेंडर्स हैं वैसे ही नाबार्ड भी आपको लोन देने के लिए रेडी है, बट वो institutional source of rural credit है या नॉन कन्वेंशनल सोर्स, लिख लो वो क्या है, non conventional source of rural credit है, modern source of rural credit है। क्या ये बात सबको समझ आई? तो NABARD is institutional source of rural credit is the right answer. Source of agriculture credit can be broadly classified into institutional and non institutional. Non institutional में मनी लेंडर आ गया, ट्रेडर आ गया, कमीशन एजेंट्स आ गए, रिलेटिव, लैंडलॉर्ड्स, जो तुम्हारे जितने भी यार आपके ह्यूमन बींग्स है ना जो आसपास इधर उधर घूम रहे हैं, इनको बोलते हैं नॉन नॉन इंस्टीट्यूशन। इंस्टीट्यूशन मतलब SBI group, RBI, NABARD, ICICI bank, cooperatives, commercial banks, ये जब आपको लोन देने जाते हैं इनको इंस्टीट्यूशनल बोलते हैं क्योंकि ये कॉर्पोरेट बॉडीज होती है। क्या होती है? Corporate bodies. ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। Agriculture marketing does not comprise. Agriculture marketing में क्या होता है? ट्रांसपोर्टेशन इन्वॉल्व होती है। मार्केटिंग का मतलब होता है फोर पीस। लिख लो, मार्केटिंग का मतलब होता है फोर पीस। सबसे पहला पी होता है प्रोडक्ट। ये आपको बिजनेस स्टडीज में भी पढ़ाया गया है और आपको बहुत मजा आएगा जब आपको ये आपको एमबीए में भी पढ़ाया जाएगा, बीकॉम बीबीएम में भी पढ़ाया जाएगा, इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स ऑनर्स में भी पढ़ाया जाएगा। प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन। जल्दी लिखो इसको। प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन। एग्रीकल्चर मार्केटिंग ये चारों चीजों से बनी होती है। तो ट्रांसपोर्टेशन का मतलब होता है एक जगह को दूसरी जगह पर लेके जाना, प्लेस के अंदर आता है, यस डेफिनेटली है। ग्रेडिंग का मतलब क्वालिटी चेक करना, ग्रेडिंग का मतलब ग्रेड लगाना, भाई ये ए क्वालिटी का, ये बी क्वालिटी का, ये सी क्वालिटी का, ये डी क्वालिटी का है, बिल्कुल सही है, ये एग्रीकल्चर मार्केटिंग में आएगा। स्टोरेज करना for the sale in future, बिल्कुल सही है। स्टोरेज करने का मतलब प्लेस, किसी जगह तुम स्टोरेज तो करोगे, हाँ बिल्कुल सही है। Credit taken to meet expenditure on agriculture, ये मार्केटिंग का पार्ट नहीं है। देखो ये एक फंक्शन जरूर होता है कि भाई मेरे को तो एग्रीकल्चर में प्रोड्यूस करूंगा, उसे मार्केट में बेचूंगा, उसके लिए थोड़े से पैसे चाहिए उधार पे, बट वो एग्रीकल्चर मार्केटिंग का पार्ट नहीं है, इसलिए डी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है जी। इन डैश, अच्छा ये जो कार्वे कमेटी है इसने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को काफी प्रमोट किया है, और उसको प्रमोट करने से स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज का मतलब होता है छोटी छोटी फैक्ट्रीज, छोटी छोटी कंपनीज जो बहुत लार्ज स्केल पे ऑपरेट नहीं करती, एस एस आई बोलते हैं इनको, S S I. S S I का मतलब स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। ये प्रमोट करती है रूरल डेवलपमेंट को। तो ये कार्वे कमेटी कब लॉन्च हुई थी, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए जल्दी से बता दो। बहुत बढ़िया यार, सी 1955, बहुत तेज आंसर आना शुरू हुआ है। 1955 के अंदर village and small scale industries committee, ये दो, एक तो गांव खुद और एक small scale industries committee also known as the Karve committee, noted the possibility. इन्होंने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की पॉसिबिलिटी को नोट किया और उसके ऊपर काम करना शुरू किया। 1955 is the right answer. Agriculture and allied products account for 10%, agriculture से इस समय 10% ऑफ द इंडिया टोटल एक्सपोर्ट हो रही है। D is the right answer. ये लेटेस्ट कंसेंसस का, ये लेटेस्ट सेंसस का डेटा है, ये लेटेस्ट सेंसस का डेटा है। D is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Which of the following is not a benefit of organic farming? Organic farming का हाई न्यूट्रिशन वैल्यू, हाँ भाई न्यूट्रिएंट्स बहुत मिलते हैं क्योंकि कोई भी पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड यूज नहीं हो रहा। ऑर्गेनिक फार्मिंग का मतलब होता है ऑर्गेनिकली ग्रो करे जा रहे हैं गुड्स, ऑर्गेनिकली ग्रो करे जा रहे हैं क्रॉप्स। ग्रेटर इंपोर्ट पॉसिबिलिटीज, भाई इंपोर्ट नहीं करना। ऑर्गेनिक फार्मिंग से आपके पास इंपोर्ट पॉसिबिलिटीज बढ़ रही हैं। यार हम तो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, इंपोर्ट नहीं करना चाहते। आपने एक्सपोर्ट इंपोर्ट का लॉजिक सबने पढ़ा है, भाई इंपोर्ट नहीं करना, हमें तो एक्सपोर्ट करना है। तो इंपोर्ट पॉसिबिलिटीज अगर बढ़ रही है वो बेनिफिट नहीं है, वो ऑर्गेनिक फार्मिंग का तो बेनिफिट बिल्कुल भी नहीं है, तो ये नहीं होना चाहिए। तो this is the right answer. Which of the following is not a benefit of organic farming? Right answer is C is the right answer. ठीक है जी, आगे आ जाएं, आगे मूव ऑन करें, आगे मूव ऑन करें। The formula to calculate workforce population ratio is what? देखो वर्क प्लेस पार्टिसिपेशन रेशियो बोलते हैं इसको, डब्ल्यूपीआर लिख लो, कभी-कभी शॉर्ट फॉर्म्स में भी आपसे पूछ लिया पूछ लिया जाता है ये WPR. The formula to calculate workforce participation ratio is total workforce divided by total population into 100. Total workforce divided by total population into 100, A इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कितनी वर्कफोर्स है अपॉन कितनी पॉपुलेशन है इंटू 100 करेंगे तो हम कैलकुलेट कर पाएंगे workforce participation ratio. WPR, A is absolutely absolutely correct, बिल्कुल सही है जी। आगे मूव ऑन करें, चलो जी आगे चलें। Workers who are on permanent payroll of their employer are called. Permanent payroll पे जो होते हैं इनको सैलरीड एम्प्लॉइज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Salaried employees.
वर्कर जो सैलरीड एम्प्लॉयज होते हैं, परमानेंट पेरोल पे होते हैं, उसको बोलते हैं regular workers. C is the right answer. आगे आ जाएं, men get opportunity to work in, आपको पता है हर एक, हर एक सेक्टर में आज मेन वर्क कर सकता है, primary, secondary, tertiary. Tertiary sector को ही सर्विस सेक्टर बोलते हैं। All is the right answer. Agriculture labourers, farmers, owners of small enterprise which employ less than 10 workers fall in the category of dash. आपको पता है ये एक ऑफिशियल एनसीईआरटी की डेफिनेशन है, किस चीज की? इनफॉर्मल सेक्टर की। अगर किसी भी लेबरर में, किसी भी एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट में, farmer, owners of small enterprise, जो 10 से कम लोग एम्प्लॉय करते हैं वो इनफॉर्मल सेक्टर में आते हैं। जो 10 और मोर, ये भी लिख लो आप, ये आगे आएगा आपके पास, 10 और मोर एम्प्लॉय, एम्प्लॉइज रखते हैं, 10 और मोर एम्प्लॉइज रखते हैं, वो फॉर्मल सेक्टर के अंदर आते हैं। इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर आते हैं लेस देन 10। ठीक है जी, right answer is B is right answer. आगे आ जाएं, recent efforts of which international body due to the recent, ये रिसेंट एफर्ट्स हैं किस इंटरनेशनल बॉडी के जिसकी वजह से इंडियन गवर्नमेंट ने modernisation of informal sector set कर दिया है। इसको बताऊं क्या बोलते हैं, जैसे आज आपके पास जो भी, आ, एक, एक केले का ठेला है या सेब बेचने वाला है एक, वो तो इनफॉर्मल सेक्टर में आएगा, बट उनकी प्रोग्रेस के लिए क्या हो रहा है, अब डिजिटल पेमेंट्स एक्सेस कर दी, यूपीआई स्टार्ट कर दिया, ये मॉडर्नाइजेशन है। उन, वो पहले रेडी पे बेचा करते थे, अब उनको दुकानें देनी शुरू कर दी, ये मॉडर्नाइजेशन है। ये किसका पार्ट है? मॉडर्नाइजेशन का। तो किस इंटरनेशनल बॉडी ने ये रिसेंटली एफर्ट किए हैं? इसका right answer is ILO, International Labour Organization, इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। C is absolutely absolutely right. ठीक है, ऑड वन आउट आपको ढूंढना है। चलो भाई, good answer, good good question. CUET 2023 के अंदर ऐसे केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, हाई प्रोबेबिलिटी है ये क्वेश्चन अटके गए अटका। देखो क्या है ये, एक प्राइवेट स्कूल टीचर है जो 25 टीचर्स के साथ काम करता है, ये फॉर्मल सेक्टर के अंदर आएगा। ठीक है जी। नर्स है जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम करती है, ये भी यार एक फॉर्मल सेक्टर या ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर आएगा। साइकिल रिक्शा पुलर इसका ऑड वन आउट होना चाहिए क्योंकि एक इनफॉर्मल या अनऑर्गेनाइज सेक्टर है। Civil engineer working in a construction company which has 10, ये भी ऑर्गेनाइज्ड और फॉर्मल के अंदर आएगा, ये भी ऑर्गेनाइज्ड के अंदर आएगा। देखो गवर्नमेंट हॉस्पिटल गवर्नमेंट एंटिटी है, एक प्राइवेट स्कूल गवर्नमेंट एंटिटी है, working in a construction company private entity है, साइकिल रिक्शा पुलर कोई भी प्राइवेट एंटिटी नहीं है, मतलब बेसिकली ये तो सोल प्रोपराइटर है, ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, ये अनऑर्गेनाइज्ड है, इसलिए सी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। C is the right answer. Unemployment किसको बोलते हैं? उन लोगों को जो काम तो करना चाहते हैं बट एम्प्लॉयमेंट मिल नहीं रही। एक बात बताओ, वो लोग जो काम तो करना चाहते हैं बट उनको एम्प्लॉयमेंट मिल नहीं रही, उसको बोलते हैं section of population willing to work but but unable to find employment. क्या ये बात सबको समझ आ गई? Unemployment is defined as section of population willing to work but unable to find employment. B is the right answer.
बी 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 इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे आ जाएं। डेटा ऑन अनएम्प्लॉयमेंट कहां कहां से लिया जा सकता है? आपको पता है डेटा ऑन अनएम्प्लॉयमेंट सेंसस से भी आता है, एनएसएसओ से भी आता है, national sample survey organisation, directorate general of of employment से भी आता है, हर जगह से डेटा आ सकता है। D is the right answer. Three sources are census, national sample survey organisation, NSSO, reports of unemployment and employment situations and directorate general of employment and training data. बहुत सारी जगहों से यार ये आ सकता है। ऑल ऑफ द अबव इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। When more person are working in a job than actually required, मतलब यार लोग अननेसेसरी काम कर रहे हैं, हमें पांच लोगों की जरूरत है और पंद्रह लोग काम कर रहे हैं, क्यों भाई? हमें लोगों को तनख्वाह देना ही है, या काम इतना अब नहीं रहा बट हम लोगों को निकाल भी नहीं रहे। तो पांच, ध्यान से समझो, पांच लोगों की नीड है और हम पंद्रह लोगों से काम, पंद्रह लोगों से काम ले रहे हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? When more persons are working in a job than actually required, इसको बोलते हैं डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। डिस्गाइज्ड का मतलब छुपी हुई, लग नहीं रहा बट रियलिटी में ही अनएम्प्लॉयमेंट है। Disguised unemployment is unemployment that does not affect aggregate economic output. Economic output का कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं हो रहा। देखो, या तो तुम बोलो सर पांच बंदे मिलकर केवल दस यूनिट बना रहे हैं, पंद्रह बंदे मिलकर हमारे तीस पैंतालीस यूनिट बनाना शुरू कर दिया इन्होंने, तो तो आउटपुट में समझ आता भाई ग्रोथ इन आउटपुट हो रहा है, ये डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट का केस नहीं है। पांच लोग भी मिलकर दस ही बना रहे हैं, पंद्रह लोग भी मिलकर दस ही बना रहे हैं, तो ये तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है। ये साफ साफ क्या है? डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। ये एक ऐसी अनएम्प्लॉयमेंट है that does not affect the aggregate. Aggregate मतलब एवरेज इकोनॉमिक आउटपुट, ठीक है जी। It occurs when productivity is low and too many workers are filling too few jobs. बहुत कम जॉब्स, बहुत ज्यादा लोग जब भर रहे हो उसको बोलते हैं disguised unemployment. Is the right answer. Formal sector के अंदर टेन या मोर होने चाहिए। फॉर्मल मतलब या तो टेन हो या मोर हो, काम हमारा चल जाएगा। Dash is a common form of unemployment. आपको पता है रूरल इंडिया के अंदर डिस्गाइज सबसे ज्यादा है, बहुत ही कॉमन है यार रूरल इंडिया के अंदर डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। रूरल एरियाज मतलब एक फार्म के ऊपर दो लोगों का काम है, तीन चार पांच छह लोग लगे हुए हैं, उसको बोलते हैं डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट रूरल इंडिया के अंदर। रूरल इंडिया का, रूरल इंडिया का मतलब होता है गांव के अंदर काफी ये फेमस है। Is the right answer. Newly emerging jobs कहां पाई जा रही है? सर्विस जॉब्स में पाई जा रही है। C is the right answer. आगे आ जाए। Unemployment which is common in urban areas. आपको पता है अर्बन एरियाज में, एक तो रूरल एरियाज में डिस्गाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, अर्बन एरियाज में एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट बहुत घूम रही है, लोग पढ़े लिखे उनको जॉब नहीं मिल रही। In urban areas educated unemployment has become a common phenomena. Many youth with graduation and post graduation degree are not able to find jobs in urban areas. तो डी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। D is the right answer. Those who work in their own establishment using their own resources are called self employed. मैं खुद का ही धंधा कर रहा हूं, खुद के ही बिजनेस में मैं ओनर भी हूं, मार्केटियर भी हूँ, मैं ही सब कुछ अगर संभाल रहा हूँ उसको बोलते हैं self employed. Is the right answer. An establishment with 4 hired, वो इनफॉर्मल में आएगा क्योंकि लेस देन 10 है भाई, लेस देन 10 है मतलब 4 इनफॉर्मल में आएगा। Includes all enterprises that hire less than 10 workers, informal में आती है वो, B is the right answer. Dash unemployment, चलो भाई क्या है भाई बताओ भाई इसका राइट आंसर क्या होगा। Dash unemployment may result because some workers are temporarily out of work while changing job. Okay देखो यार टाइप्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट पढ़ने का समय आ चुका है, इसको डेफिनेशन को ध्यान से पढ़ते हैं। स्ट्रक्चरल एम्प्लॉयमेंट कौन सी है? Structural unemployment, types of unemployment structural. Structural मतलब भाई इंडस्ट्री का रीऑर्गेनाइजेशन हो रहा है या टेक्नोलॉजिकल चेंज हो रहा है, फ्लक्चुएशन हो रही है डिमांड और सप्लाई में, इसलिए लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट देखनी पड़ रही है। एक होता है सीजनल। सीजनल मतलब भाई सांता क्लॉज का जो जॉब है वो सिर्फ सांता क्लॉज के आसपास, जो हमारा क्रिसमस है उसके आसपास ही काम आएगा, ये सीजनल जॉब है। जब सीजन आएगा उस काम का तब जॉब मिलेगी, अदरवाइज जॉब नहीं मिलेगी। Seasonal occurs when jobs are only available at certain time of the year, for example Santa Claus impersonators. कोई सांता क्लॉज बनता है वो भी तो एक तरह की जॉब है। साइकिलिंग मतलब भाई साइकिल चलती है बिजनेस की, जब बिजनेस, बिजनेस पीक पे होता है अनएम्प्लॉयमेंट नहीं होती, लोगों को, लोगों को काम मिल जाता है। जब बिजनेस डाउनफॉल पे होता है तो लोगों को काम नहीं मिलता, उसको बोलते हैं साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है occurs when a worker moves from one job to another and spends time to find his new और new ideal job, exist when there is full employment. Frictional मतलब जो एक व्यक्ति ने छोड़ दी बट वो नई जॉब की तलाश में, तब अनएम्प्लॉयमेंट हो रहा है। ये चार टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट होते हैं। तो temporarily out of work while changing job, इसको फ्रिक्शनल बोलेंगे भाई। राइट आंसर इसका ये रहा, राइट आंसर इसका ये रहा। ये वाली जॉब के बारे में बात कर रहे हैं, ये वाली अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बात कर रहे हैं। Frictional is the right answer, C is the right answer. Due to introduction of new machinery, अभी हमने पढ़ा स्ट्रक्चरल, नई टेक्नोलॉजी आई है, डिमांड और सप्लाई में चेंज हो रहा है, मशीन्स को रिप्लेस करा जा रहा है, मतलब मशीन्स कुछ कुछ वर्कर्स को रिप्लेस कर रही हैं, ये स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है बिजनेस का, उसको स्ट्रक्चरल बोलते हैं। यार स्ट्रक्चरल होना चाहिए। Due to introduction of new machinery, okay देखो इसमें राइट आंसर टेक्नोलॉजिकल और अनएम्प्लॉयमेंट स्ट्रक्चरल एक बेटर आंसर होगा। प्यारे बच्चों इसका राइट आंसर स्ट्रक्चरल होगा। क्यों? अभी हमने पढ़ा था यार, स्ट्रक्चरल मतलब टेक्नोलॉजिकल चेंज जो, जिसकी वजह से टेक्नोलॉजिकल चेंज हो उसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल। इसका राइट आंसर ये नहीं होना चाहिए, इसका राइट आंसर बी नहीं होना चाहिए। एक बार प्लीज इसको लिख लो, just give me a moment, just give me a moment.
हाँ जी, ये लो। इसमें टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट राइट आंसर नहीं होगा, right answer is going to be, एक सेकंड मेरे को क्वेश्चन गायब हो गया ये। राइट आंसर इसका स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट होना चाहिए, टेक्नोलॉजिकल नहीं होना चाहिए। A is the right answer, इसका A is the right answer. Most of the unemployment in India is, अच्छा अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है इतनी ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट इंडिया के अंदर क्यों है? क्योंकि यार स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है इंडियन इकोनॉमी का, मिसमैच है, वर्कर कुछ और स्किल सीख रहे हैं, अवेलेबिलिटी ऑफ जॉब कुछ और है, उसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। जहां पे वर्कर का स्किल कुछ और है, जॉब्स कुछ और डिमांड कर रही है, B is the right answer. Workforce किसको रेफर करता है? Labour force which is employed. Right answer is labour force which is employed, बिल्कुल सही है। देखो फोर्स किसी को नहीं करा जा रहा वर्क के लिए, फोर्स नहीं कर सकता यहाँ कोई, अ, यहाँ पे कोई, यहाँ पे कोई डिक्टेटरशिप नहीं है कि तुम्हें फोर्स किया जाएगा भाई तुझे काम करना पड़ेगा वरना तुझे सजा होगी। यहाँ पे कोई फोर्स नहीं कर सकता आपको काम करने के लिए, काम आपको खुद करना पड़ेगा। तो लो, labour force which is employed उसको वर्कफोर्स बोलते हैं। ए इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। Dash is the major source of livelihood for both men and women in this category accounts for more than 50% of India's workforce. अच्छा यार, बेसिकली ज्यादा से ज्यादा लोग कहाँ एम्प्लॉयड है? सेल्फ एम्प्लॉयड है। They are self employed people. 50% of India's workforce self employed है। A is the right answer, ठीक है जी। Find the odd one out. एक क्लर्क इलेक्ट्रिसिटी ऑफिस में काम करता है, कंप्यूटर ऑपरेटर स्टेट गवर्नमेंट में काम करता है टेम्परेरी बेसिस पे, ओके। वर्कर्स काम करते हैं होटल में, out of which 7 are hired workers, 3 are family workers, a police constable. देखो यार, ये जो इलेक्ट्रिसिटी ऑफिस में काम कर रहा है क्लर्क, ये भी एक फॉर्मल या ऑर्गेनाइज के अंदर आता है। ये जो टेम्परेरी बेसिस पे भले ही ये काम कर रहा है, बट ये भी आपके पास किसमें आता है? ये भी आपके पास फॉर्मल में आता है। Workers in a hotel out of which 7, ये इनफॉर्मल या अनऑर्गेनाइज में आता है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ 7 लोग हैं ऑफिशियली जो काम कर रहे हैं। Right answer is workers in a hotel, क्योंकि यार ये एक इनफॉर्मल सेक्टर का पार्ट है, इसलिए सी इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Same question, private school teacher है तो वो क्या होगा? अब देखो private school teacher in reality private school teacher जो है वो फॉर्मल सेक्टर में काम कर रहा है क्योंकि 25 टीचर हैं। अच्छा ओनर है एक, वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, एम्प्लॉइंग 9 वर्कर्स। अच्छा owner of a textile shop ने 9 वर्कर्स, तो ये तो इनफॉर्मल है अभी के लिए। ए, अभी, अभी के लिए मेरे को लग रहा है बी ही हमारा राइट आंसर होना चाहिए। Owner of textile employees 9 workers, तो 9 वर्कर्स मतलब इनफॉर्मल में आ रहा है अभी तो। Driver of a bus with 10 buses with 20 drivers, again informal. 10 workers है, सॉरी ये फॉर्मल है, ये फॉर्मल है, ये भी फॉर्मल है, और ये 25 टीचर वाला ये भी फॉर्मल है, बस बी वाला इनफॉर्मल है, इसलिए B is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Unemployed person is the one who is not able to get employment of even 1 hour in half a day. ठीक है, ये डेफिनेशन किसने दी है? ये डेफिनेशन एनएसएसओ ने दी है, सेंसस ने दी है, किसने दी है? ये डेफिनेशन यार जनरल इकोनॉमिस्ट ने दी है। क्या? अनएम्प्लॉयड पीपल वो लोग होते हैं जिनको एक घंटे की भी एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पा रही आधे, आधे दिन के अंदर, उनको क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं unemployed person. A is the right answer, A is absolutely right.
चलो जी आगे मूव ऑन करें। It is circumstance where an individual works for himself. मैं खुद के लिए काम करना पसंद करूंगा, मैं खुद के लिए काम करना पसंद करूंगा rather than working for another. मैं खुद का एम्प्लॉयर हूं, किसी और के अंडर मैं काम नहीं कर सकता। I am not working under somebody else who is going to give me a wage or salary. I am my own boss. It is the chief cause of underemployment and employment prevailing at the developing nations. लोगों की ईगो यार बड़ी हार्श है, वो किसी और के अंडर काम नहीं करना चाहते। Which concept is being discussed here? Self employment एक कॉन्सेप्ट है जिसको डिस्कस किया जा रहा है। A is the right answer. ठीक है जी। A teacher tells the student that there is one ratio that analyzes the country's employment situation. उसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं यार वर्कर पॉपुलेशन रेशो। कितने पॉपुलेशन में से कितने लोग काम कर रहे हैं उसको बोलते हैं वर्कर पॉपुलेशन, डब्ल्यूपीआर बोलते हैं इसको। Number of employed persons divided by divided by total population into hundred, ये इसका रेशो होता है। रेशो का तो मतलब यही है ना, कितने लोग काम कर रहे हैं divide by the number of population into hundred. Worker population ratio is the percentage of persons employed among the persons in the population. Worker population ratio को क्या डिफाइन किया जाता है? Number of persons employed per hundred persons. Basically ratio मतलब मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करने की बात कर रहे हैं। The employment, okay, the employment to employment to population ratio एक और चीज होती है कि इकोनॉमी का कितना वर्किंग एज पॉपुलेशन है जो कि एम्प्लॉयड है। वर्किंग एज यहाँ पे यार 18 प्लस होती है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, 16 साल वर्किंग एज नहीं होती, 18 प्लस होती है। A is the right answer. ठीक है जी। बाकी कुछ आपके पास स्टेटमेंट्स और रीजनिंग, चलो देख लेते हैं। स्टेटमेंट वन टू ठीक है गलत है देख लेते हैं एक बार इन क्वेश्चंस को। चार पांच क्वेश्चंस और करते हैं। I hope आज आप हमने पूरे के पूरे 50 क्वेश्चन तो देखो कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम थोड़े से एक्स्ट्रा फोर फाइव क्वेश्चंस bonus questions करते हैं। ऑफ द जॉब और यहां दिया हुआ है ऑन द जॉब, इन दोनों में डिफरेंस पता होना चाहिए, ऑफ द जॉब और on the job. Off the job refers to training provided to the workers by a firm to redefine या to refine their specialized skills. It makes them more efficient and productive. मैं आपको बताता हूं यार, off the job training reality में फर्म प्रोवाइड करती नहीं। Off the job training digital marketing का एक कोर्स आपने कर लिया किसी इंस्टीट्यूट में, उसको बोलते हैं ऑफ द जॉब ट्रेनिंग। आप किसी और ऑर्गेनाइजेशन में जॉब के लिए ढूंढ रहे हो, ऑर्गेनाइजेशन वो कह रहा है आप किसी और ऑर्गेनाइजेशन में ट्रेनिंग करने जा रहे हो, उसको ऑफ द जॉब ट्रेनिंग बोलते हैं, वो फर्म प्रोवाइड नहीं करता। On the job training refers to training provided to the workers by firm to enhance, ये बिल्कुल सही है यार, राइट आंसर ट्रू है, क्योंकि जो फर्म प्रोवाइड करता है उनकी स्किल्स को एनहांस करने के लिए, to make them more efficient and productive, उसको बोलते हैं स्टेटमेंट टू बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट वन फॉल्स है। Right answer is D is the right answer, D is absolutely absolutely right. ठीक है जी। Unemployment in developing country is generally taken place due to what? मैंने बताया अभी क्यों होता है भाई। Switch over from one job to another, lack of complementary factors of production, okay.
भाई पहली बात तो डेवलपिंग कंट्री कौन सी है? India is a developing country, ये भी समझो, India is a developing country. Unemployment एक, अनएम्प्लॉयमेंट एक डेवलपिंग कंट्री में क्यों टेक प्लेस करती है? क्योंकि यार कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन नहीं है। Right answer is complementary factors of production नहीं है। There is more unemployment in developing countries like India because complementary factors of production exist नहीं करते। अगर एक डूब गया फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन तो दूसरा उसके बैकअप में नहीं खड़ा होता, उसको बोलते हैं lack of complementary factors of production. D is the right answer. India's rate of unemployment is estimated by NSSO, बिल्कुल सही है, National Sample Survey Organisation, National Sample Survey Organisation, Ministry of Statistics and Programme Implementation, MOSPI के अंदर आती है। इसका फुल फॉर्म लिख लो, Ministry of Statistics and Programme Implementation. ये मेजर करती है rate of unemployment in India क्या है, NSSO, C is the right answer. Type of unemployment more prominent in India, more prominent in India कौन सी है? स्ट्रक्चरल, बोलो यस और नो। अच्छा, more prominent in India structural भी हो सकती है, सीजनल भी हो सकती है, या राइट आंसर इसका होना चाहिए सीजनल। किसी सीजन में लोगों के पास काम होता है और किसी सीजन में लोगों के पास नहीं काम होता, इसलिए A is right answer. Disguise employment सबसे ज्यादा एग्रीकल्चर सेक्टर में होती है, ठीक है जी। आगे आ जाए, एग्रीकल्चर सेक्टर में डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट सबसे ज्यादा होती है। क्यों? लोग चाहिए चार, एक फील्ड के अंदर काम कर रहे हैं चालीस लोग, छह लोग, उसको डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बोलेंगे और वो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर सबसे ज्यादा होती है। People of which which age group are treated as productive labour force? पंद्रह से सत्तर, पंद्रह से साठ साल की एज में आप प्रोडक्टिव लेबर फोर्स गिन सकते हो। Right answer is B is the right answer. आगे आ जाए, which of the following term defines the labour that is employed for few months in a year? बस कुछ ही टाइम के लिए, उसको बोलते हैं कैजुअल लेबर। ये परमानेंट और रेगुलर एम्प्लॉयज नहीं है, सिर्फ कुछ महीनों के लिए एम्प्लॉय करे जा रहे हैं, उनको बोलते हैं casual workers. Casual workers are those workers which do not work throughout the year, they are only hired for some project, provident fund, security benefit, जिन सबको ये एंजॉय करने को नहीं मिलते, इनका काम सिर्फ फ्यू मंथ्स का है, इसलिए A is the right answer. Due to dash use of advance और sophisticated technologies rather than exception in India. Illiteracy, यार लोग इलिटरेट है, उनको पता ही नहीं टेक्नोलॉजी कैसे ऑपरेट करनी है। सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी एक एक्सेप्शन बनती जा रही है इंडिया के अंदर, हाई एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर लोग काम नहीं कर पा रहे, उसको क्यों बोलेंगे भाई? रीजन क्या है इसका? इसका रीजन है इलिटरेसी, तो B is the right answer. Cyclic and frictional unemployment are found in, आपको पता है cyclic and frictional are always found in developed economies. देखो यार, मैंने आपको चार तरह की अनएम्प्लॉयमेंट पढ़ाई थी, अभी हमने चार तरह की अनएम्प्लॉयमेंट पढ़ी ऊपर, ये रही, just give me a moment, ये रही चार तरह की अनएम्प्लॉयमेंट पढ़ी। इसमें यार आपके पास साइक्लिक और फ्रिक्शनल जो होती है ना, वो डेवलप्ड नेशंस में पाई जाती है, इस बात का हमेशा याद रखना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और स्ट्रक्चरल सीजनल पाई जाती है डेवलपिंग कंट्रीज लाइक इंडिया के अंदर। सीजनल कहां पाई जाती है? डेवलपिंग कंट्रीज लाइक इंडिया के अंदर, ठीक है। Just give me a moment.
ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें तो साइक्लिक और फ्रिक्शनल डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर जैसे यूएसए, इंग्लैंड के अंदर पाई जा रही है। सिमिलरली जो सीजनल है या स्ट्रक्चरल है वो डेवलपिंग लाइक इंडिया के अंदर पाई जा रही है। ठीक है जी, राइट आंसर इसका B, C is the right answer होना चाहिए। आगे मूव ऑन करें। The natural rate of unemployment is generally thought as the, यार नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट होता है sum of frictional plus structural unemployment. Natural unemployment के अंदर स्ट्रक्चरल तो ऐड होता ही होता है, फ्रिक्शनल भी ऐड होता है, साइक्लिक ऐड नहीं होता, साइक्लिक ऐड नहीं होता, और सब में साइक्लिक ही दे रखा है, साइक्लिक ऐड कभी भी नहीं होता, हमेशा या तो फ्रिक्शनल होगा या स्ट्रक्चरल ऐड होगा। इसको बोलते हैं नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। तो D is the right answer. ठीक है जी। Indian agriculture exhibits a considerable amount of, अभी मैंने बताया था इंडियन एग्रीकल्चर के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट भी है और डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी है, अंडर, अंडर एम्प्लॉयमेंट भी और डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी है। A is the right answer. National literacy mission is related to adult education, मतलब यार लोगों को हमें एडल्ट एजुकेशन की तरफ लेके जाना है। आज की लाइव क्लास इतनी रखते हैं यार। I hope the session was helpful. बहुत अमेजिंग सेशन रहा होगा, आपको काफी मजा आया होगा पूरे I E D के सवाल करने में। ऑल द वेरी बेस्ट, जल्दी मिलते हैं, टेक केयर एवरीवन। I E D के जितने भी रिमेनिंग सेट ऑफ क्वेश्चंस है वो मैं कल की लाइव क्लास में हम करने वाले हैं। कल eight A M, eight A M मेरे को जनरल नॉलेज की करंट अफेयर्स की लाइव क्लास में मिल जाना इसी यूट्यूब चैनल पे। कल एट पी एम I E D की और बहुत इंटरेस्टिंग सेशन मैं लूंगा। इसी चैप्टर का अभी पार्ट टू भी होने वाला है, ठीक है, इसी चैप्टर का अभी पार्ट टू भी होने वाला है, तो कल मिलते हैं। Current challenges facing Indian economy का पार्ट टू कल मिलते हैं, ठीक है जी। All the very best everyone, take care everyone, जल्दी मिलते हैं, all the best. Good evening, good evening, good evening, क्या हाल है आप सभी के? सुन पा रहे हो तो थम्स अप कर देना। एब्सोल्युटली अमेजिंग। एक बार बोल दो yes sir everything is audible, एक बार बोल दो yes sir everything is clear, so that we can begin with the session. आज हम Indian economic, Indian economic development का थर्ड चैप्टर करने जा रहे हैं। एक बार जल्दी से बोल दो यस सर, सब बढ़िया, सब मस्त मौला, यस एवरीथिंग इज ऑडिबल, बहुत बढ़िया। स्टार्ट करें, स्टार्ट करें आज के सेशन के साथ। ऑसम ऑसम ऑसम। भाई किस किस को दिख रहा है ये एक बार मेरे को बता दो। Yes yes yes, audible audible audible, yes yes yes, एक बार मेरे को बता दो। Yes sir everything is audible. ये दिख रहा है सबको? ये दिखना सबको शुरू हो गया। तो ये हमारा कौन सा चैप्टर है? ये चैप्टर थ्री है इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। इकोनॉमिक्स के अंदर हमने money and banking, government budget, BOP, national income related aggregates, income determination, five chapters already micro, five chapters macro economics के ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं। आज हम करने वाले हैं I E D का थर्ड यूनिट। इससे पहले दो यूनिट्स मैं ऑलरेडी आपके I E D के करवा चुका हूं। I E D लिख लो यार, I E D ये दिख रहा है, मैं इसको थोड़ा सा नीचे करता हूं।
I.E.D के three units we have already completed. This is last unit of I.E.D जिसमें हम Most Important MCQs करने वाले हैं। एक बार बोल दो yes yes yes, everything is audible. Hi Asphalt, Ashutosh, Swastik, Yash, Harsh, start हो गई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Hi everyone, hello hello hello, hi Radhe, Asphalt, बहुत बढ़िया, सबको सुनाई दे रहा है, everything is audible. Let's begin, let's begin. Most Important MCQs के साथ आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Hi Mahak, Pranjal, very good evening everyone. आपको पता है यार, जितनी भी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है Most Important MCQs, Most Important MCQs of economics, economics के अंदर आपको पता होना चाहिए तीन कंपोनेंट्स आ रहे हैं। इकोनॉमिक्स डोमेन के CUET के पर्सपेक्टिव से तीन तीन कंपोनेंट्स आ रहे हैं। सबसे पहला कंपोनेंट होता है मैक्रो इकोनॉमिक्स, फिर आपके पास कंपोनेंट है माइक्रो इकोनॉमिक्स, और फिर आपके पास कंपोनेंट है I.E.D। मैक्रो पूरी हम कंप्लीट कर चुके हैं यूट्यूब के ऊपर। I.E.D आपके ऊपर मैं आपके पास दो units are complete, first unit एक, एक यूनिट रह गया है जिसमें चाइना, इंडिया और पाकिस्तान का डेवलपमेंट फेज बताया गया, वो आज हम कंप्लीट कर देंगे। और दो चैप्टर रह जाएँगे माइक्रो इकोनॉमिक्स के जो कल और परसों हम करने वाले हैं। कल और परसों माइक्रो इकोनॉमिक्स के दो और चैप्टर रह जाएँगे, वो मैं डेफिनेटली आपके पास कल परसों लेके आ जाऊँगा। फिर हमारी पूरी की पूरी इकोनॉमिक्स के Most Important MCQs wrap up हो जाएँगे। उसके बाद आपके फुल लेंथ मॉक शुरू होंगे यूट्यूब के ऊपर। तो हर रोज रात को एट पीएम मेरे को कोई भी ज्वाइन करना ना भूले, क्योंकि जैसे ही chapter wise Most Important MCQs खत्म होंगे मैं फुल लेंथ मॉक आपके पास लेके आऊँगा। फिर हम और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे इकोनॉमिक्स डोमेन के। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यस, कल से माइक्रो भी आ जाएगी आशुतोष। स्टार्ट करें सबसे पहले क्वेश्चन के साथ। ऑसम यार, ऑसम। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। चलो स्टार्ट करते हैं। China moving ahead of India and Pakistan is true for which indicator? आपको पता है चाइना, इंडिया और पाकिस्तान से आगे कौन-कौन से इंडिकेटर में ये पूछना चाह रहा है। ये पूछना चाह रहा है चाइना किस किस इंडिकेटर में आ गया, ये पूछना चाह रहा है। Just give me a moment. हाँ जी बता दो भाई कौन कौन से इंडिकेटर्स में आ गया है। GDP per capita, proportion of population below poverty line जिसको बीपीएल भी बोलते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन। उसके बाद आपके पास होना चाहिए HDI ranking, human development index जिसको बोलते हैं, या ऑल ऑफ the above. जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा, फिर हम सेशन को बिगिन कर रहे हैं। गुड, ऑसम ऑसम। एक सेकंड यार, कुछ टेक्निकल ग्लिच है, एक मिनट मैं इसको सॉर्ट कर दूँ।
हाँ जी, हाँ जी, इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑल ऑफ द अबव, बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है सबका। चाइना इंडिया और पाकिस्तान से आगे हैं, किस किसमें लिख लो यार, जीडीपी पर कैपिटा में आगे है, जीडीपी पर कैपिटा में आ गया, proportion of population below BPL, जिसको बिलो पॉवर्टी लाइन बोलते हैं, बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन, इससे आगे है, हेल्थ इंडिकेटर से आगे है, सच एज मोर्टेलिटी रेट से आगे है, एक्सेस टू सैनिटेशन में आगे है, लिटरेसी ज्यादा बेटर है चाइना के अंदर, लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज्यादा लॉन्ग, ज्यादा लंबा जीते हैं लोग चाइना के अंदर, और माल न्यूट्रिशन की वजह से भी, माल न्यूट्रिशन भी एक फैक्टर है जिसकी वजह से चाइना इंडिया और पाकिस्तान से दोनों से आ गया। तो डी इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे मूव ऑन करें, आगे मूव ऑन करें। India, Pakistan and dash have many similarities in their development strategies. आपको पता है यार, तीन देशों की बात होती है इस चैप्टर के अंदर, इंडिया, पाकिस्तान और चाइना। तीन देशों की बात होती है, इंडिया, पाकिस्तान और चाइना की बात होती है। तो राइट आंसर इसमें बी फॉर बॉम्बे आना चाहिए, बी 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 इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Let's move ahead. Which of the following countries has lowest rate of population? इसमें से lowest rate of population growth, अब मैं आपको बताता हूं, लोएस्ट पॉपुलेशन नहीं ये पूछ रहा, ये पूछ रहा है lowest rate of population growth किसकी है। लोएस्ट पॉपुलेशन नहीं पूछ रहा, लोएस्ट पॉपुलेशन वैसे देखा जाए तो पाकिस्तान की है, India number one, China number second, फिर Pakistan. But lowest rate of population growth, अब आपको पता है यार, जब से चाइना ने वन चाइल्ड पॉलिसी निकाली है तब से चाइना की lowest rate of population growth हो गया, तो सी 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 इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। C is absolutely absolutely correct. कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहां तक? एक बार बोल दो यस एवरीथिंग इज ऑडिबल, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहां तक? चाइना इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Let's move ahead, next question में मूव ऑन करते हैं। चलो, which of the following countries has the highest growth rate of GDP? Highest growth rate मैं आपको बताता हूं, इस समय चाइना है भाई बूम पे है। चाइना पॉपुलेशन भी उसने अपनी कंट्रोल कर लिया है। वैसे एनसीईआरटी के according China is the most populous country in the world, but India has taken that place now. India has become number one most populated country in the entire world. China को उसने बीट कर दिया है। अब वन चाइल्ड पॉलिसी के बाद ना ही सिर्फ वो अपनी पॉपुलेशन ग्रोथ पे ध्यान दे रहे हैं, वो तो हाईएस्ट जीडीपी ग्रोथ पे भी ध्यान दे रहे हैं। हाईएस्ट जीडीपी ग्रोथ रेट के भी ऊपर उनका फोकस है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? China, China, China is the right answer. C for Calcutta, China इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। लेट्स मूव अहेड, आगे चले। China is the highest growth rate of GDP. Which economic sector has the highest contribution to GDP in India, Pakistan and China? अच्छा, एग्रीकल्चर, सर्विसेज या इंडस्ट्री, किसका सबसे हाईएस्ट ग्रोथ रेट है, सबसे सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन किसका, ये पूछना चाह रहा है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताओ भाई इसका राइट आंसर क्या होगा। It's a very very good question, बता दो एक बार इसका राइट आंसर क्या होगा, देखते हैं। Which economic sector has the highest contribution to GDP in India, Pakistan and China? Agriculture, services या इंडस्ट्री, जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर होना चाहिए। सर्विसेज इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। टर्शरी सेक्टर जिसको बोलते हैं, C is the right answer. Tertiary sector जिसको बोलते हैं, टर्शरी सेक्टर या सर्विस सेक्टर, इसका हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन है, इसलिए C for Calcutta is absolutely correct. C इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई, C is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Rank India, Pakistan, China in terms of better value of HDI. Human development index देखता है भाई कौन कितना पढ़ा लिखा है, कितना हेल्दी है, कितना वेल्दी है। ना ही सिर्फ वो ये देखता है कितना रिच लोग हैं, वो ये भी देखता है कि आपके पास जो, अ, पॉपुलेशन है वो हैप्पी भी है या नहीं है, लिटरेट भी है या नहीं है, ये सब क्या देखता है, एचडीआई देखता है। तो यहां पे इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, ये better value of human development index, तो इनकी रैंकिंग क्या है? सबसे पहले आपके पास चाइना होना चाहिए यार, ऑब्वियसली पाकिस्तान तो नंबर वन पे है नहीं, पहले चाइना होना चाहिए, सेकंड इंडिया और third Pakistan. Human development index पे ये रैंकिंग फॉलो करी जाती है। इनकी रैंकिंग समझ लो क्या है, रैंकिंग्स आर अकॉर्डेड, अकॉर्डेड मतलब they, they are according to the countries as per the HDI. China की रैंक है 81, इंडिया की है वन एटी, 128 और पाकिस्तान की है 136। और ये एनसीईआरटी का एग्जैक्ट डेटा है, इसको भी लिख सकते हो आप, this is NCERT exact data. China की है 81, इंडिया की है 128 और पाकिस्तान की है 136। China is leading, India number 2 पे और पाकिस्तान नंबर 3 पे, इसलिए डी इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Perfect perfect. India is not a member of which of the following regional global economic grouping? आपको पता है SAARC, South Asian Association of Regional Corporation, India definitely इसका पार्ट है, इंडिया डेफिनेटली इसका पार्ट है। ब्रिक्स का, ब्रिक्स में आई जो स्टैंड करता है, B stand for Brazil, R stand for Russia, C stand for China and S stand for South Africa. I stand for India, I stand for India. ठीक है जी, ठीक है। जी ट्वेंटी का पार्ट, जी ट्वेंटी तो कंडक्ट ही इंडिया के अंदर हो रहा है इस बार, जी ट्वेंटी मीटिंग इंडिया के अंदर कंडक्ट हो रही है। जी सेवन का पार्ट नहीं है इंडिया। जी सेवन में कौन कौन है? Canada, France, Germany, Italy, Japan, the UK, United Kingdom, United States and European Union. India is not a part of G seven. तो जी सेवन इसका C C C is the right answer, C for Calcutta is the right answer, G seven बिल्कुल सही है। First 5 year plan of dash commenced in the year 1956। ये मेरे को याद है यार, ये फर्स्ट चैप्टर में हमसे हो सकता है मेरे से थोड़ी मिस्टेक हो गई हो। 1951 मैंने ये ईयर गलती से बोल दिया था, उस मिस्टेक को मैं रिकॉल कर रहा हूं, उसको प्लीज एक बार करेक्ट कर लेना। 1956 उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैं डाल दूंगा अगर कुछ मिस्टेक है तो। 1956 के अंदर फर्स्ट 5 ईयर प्लान पाकिस्तान का लॉन्च हुआ था। A for Ahmedabad is absolutely right. आगे मूव ऑन करें। Proportion of people BPL is more in below poverty line. आपको पता है ज्यादा गरीब लोग कहाँ हैं? इंडिया के अंदर। काम ही नहीं करना चाहते, जो काम ही नहीं लोग करना चाहते वो कहाँ होंगे? इंडिया के अंदर होंगे। और कहाँ India, Indians don't want to work, Indians want to have a luxurious life. उनको बस चाहिए कोई संत महात्मा हमारे ऊपर हाथ फेर दे और हमारा काम बन जाए, किसी बाबा के हम भक्त बन जाएं और मेरा काम हो जाए। काम धंधा वो बात की बात है, सुबह उठना वो नहीं मंजूर हमें। तो इंडिया बीपीएल पॉवर्टी लाइन साफ साफ रिलेटेड है यार, जो मेहनत ही नहीं करेगा वो पॉवर्टी की तरफ ही भागेगा। इंडिया इसकी एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर है, ए इज द राइट आंसर। ठीक है। Reforms in dash were introduced in 1988।
अच्छा, reforms in China, India, Pakistan 1988 में रिफॉर्म्स कब आए थे यार? पाकिस्तान होना चाहिए। Right answer is B for Bombay is right answer, क्योंकि इंडिया के रिफॉर्म्स 1990s में आए थे एलपीजी के, एलपीजी के बाद। यहाँ पे पाकिस्तान इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर होना चाहिए। Reforms in Pakistan were introduced in 1988 is absolutely correct. Pakistan adopted economic stabilization and structural reforms policy in 1988 in an effort to reduce domestic financial imbalances and external deficits. मैं आपको बताता हूँ यार, पाकिस्तान की जो हालत है और श्रीलंका की हालत है वो ऑलमोस्ट एक जैसी है। इकोनॉमिक डाउनटर्न है। इकोनॉमिक डाउनटर्न का मतलब समझ गए, मतलब बहुत ज्यादा लोन ले रखा है बाहर के देशों से, उसको पे नहीं कर पा रहे, जॉबलेसनेस है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, economy is in recession, demand बहुत कम है, सप्लाई बहुत ज्यादा है, गुड्स एंड सर्विसेज बहुत कम मात्रा में, मतलब लैविश लाइफस्टाइल पाकिस्तान का रहा नहीं है, जस्ट लाइक श्रीलंका। श्रीलंका के अंदर भी इकोनॉमिक डाउनटर्न आ रखा है। तो यहाँ पे पाकिस्तान ने इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स 1988 में इंट्रोड्यूस करे थे। बट ये करंट सिनेरियो मैं आपको बता रहा हूं, मैं करंट सिनेरियो आपको बता रहा हूं, पाकिस्तान और, आ, Sri Lanka at this point of time major major economic downfall पे है, ठीक है। Fertility rate is very high. Fertility rate सबसे ज्यादा हाई कहां है, मतलब पैदा होने वाले बच्चे की ये बात करना है। फर्टिलिटी रेट का मतलब होता है पैदा होने वाले बच्चे, तो सबसे ज्यादा, ज्यादा कहां है यहाँ? Right answer is Pakistan. Fertility rate मतलब पॉपुलेशन इंक्रीज होती जा रही है यार। 3.5 चिल्ड्रन पर वुमेन इन 2020, मतलब एक वुमेन से 3 point, sorry just give me a moment, just give me a moment, एक वुमेन से 3.4 चिल्ड्रन का रिकॉर्ड है पाकिस्तान का। मतलब कितनी हैरानी वाली बात है, but this is the fact. मतलब पाकिस्तान का एक वुमेन से 2020 के अंदर रिकॉर्ड है 3.4 चिल्ड्रन का, तो इसको बोलते हैं फर्टिलिटी रेट सबसे ज्यादा हाई कहां है? पाकिस्तान के अंदर। Perfect, just give me a moment, just give me a moment, एक मिनट का टाइम दो मुझे। और सुनाओ, प्रिपरेशन मस्त था? प्रिपरेशन कैसी चल रही है आप सबकी? बढ़िया मस्त। एक सेशन लेना है यार मेरे को, बात नहीं हो पा रही तुमसे बहुत टाइम से, डायरेक्टली वन टू वन बात करनी है, straight from, from the heart बात करनी है, और बहुत इंटरेस्टिंग बात है, मजा आएगा आपको। कॉलेज लाइफ की इंपॉर्टेंस समझ आएगी थोड़ी, पता लगेगा किस हिसाब से प्रिपरेशन करना है, नेक्स्ट हमें मूव ऑन कैसे करना है, ये सारी बातें एक सेशन लेने वाला हूँ, वन टू वन बात करेंगे, सिर्फ वन टू वन। चलो आगे आ जाएं, ठीक है।
Right answer is Pakistan is the right answer. Good good good, सबका राइट आंसर आ गया, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? मस्त सर, मस्त है, बहुत बढ़िया, crazy crazy. In which of the following areas Pakistan has an edge over India? चलो भाई, कौन सी एरिया के अंदर पाकिस्तान बेटर है इंडिया से? कितना मस्त क्वेश्चन है। तुम्हें लगता होगा अच्छा पाकिस्तान इंडिया से बेटर भी हो सकता है कभी, यस बेटर है। Export of software other export of software after economic reforms, नहीं यार, इंडिया के अंदर ज्यादा इंजीनियर्स है, ज्यादा सॉफ्टवेयर डेवलप होते हैं इंडिया के अंदर, और सॉफ्टवेयर ज्यादा एक्सपोर्ट भी इंडिया करता है। Number of PhDs produced in science and engineering every year, Indians की तो पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है यार, वो तो number of PhDs obviously, obviously number of PhDs India के अंदर ज्यादा होने वाले हैं। Reducing the proportion of population, हाँ भाई ये बिल्कुल सही है। आपको पता है reducing the proportion of population BPL below poverty line, ये बेटर है पाकिस्तान इसमें, उन्होंने बिलो पॉवर्टी लाइन लोगों को कम से कम रखा हुआ है। इंडिया के अंदर बीपीएल वाले लोग ज्यादा हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन वाले लोग ज्यादा हैं, और पाकिस्तान के अंदर कम है, तो C is absolutely correct. C इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है जी। Less workforce in agriculture sector, urbanisation, और भी कुछ सेक्टर्स हैं, ये भी मैं आपको बता देता हूं, ये भी आपको पता होना चाहिए। सिर्फ ये तो एक एमसीक्यू आपको दिख गया, और भी एमसीक्यूज हैं, जैसे पाकिस्तान हैज एन एज, पहली बात तो ए एज नहीं होता, एन एज होता है, इंग्लिश पता होनी चाहिए हम सबको। Pakistan has an edge over India in urbanisation, elevation of poverty, elevation मतलब खत्म करना पॉवर्टी को, एलिवेशन का मतलब बढ़ाना नहीं होता, एलिवेशन का मतलब रिड्यूस करना, reduce in intensity, elevation of poverty, less workforce in agriculture, India के अंदर एग्रीकल्चर में ज्यादा वर्कफोर्स है, पाकिस्तान में एग्रीकल्चर के अंदर कम वर्कफोर्स है, तो इसमें डेफिनेटली पाकिस्तान के पास एज है over India. C is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Which of the following two countries have adopted the mixed economic system? India and Pakistan दोनों के पास मिक्स्ड इकोनॉमी चलती है, चाइना के पास सोशलिस्ट चलती है। India and Pakistan is absolutely absolutely correct. Mixed economy का मतलब क्या होता है? Participation of both the state as well as private. State का मतलब यहां पे होता है सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट का मतलब यहां पे होता है सेंट्रल गवर्नमेंट, और प्राइवेट सेक्टर का मतलब होता है प्राइवेट प्लेयर, प्राइवेट सेक्टर का मतलब होता है प्राइवेट प्लेयर। तो प्राइवेट प्लेयर प्लस गवर्नमेंट दोनों का ही रोल है चाइना की इकोनॉमी के अंदर, इसको मिक्स्ड इकोनॉमी बोलते हैं, इसलिए B is the right answer. Growth rate of population is highest in which of the following country? Growth rate of the population highest किसमें है? इंडिया में है। आपको पता है ना ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन, आपको पता है पाकिस्तान के अंदर बहुत ग्रोथ रेट है भाई, फर्टिलिटी जिसकी हाई हाई होगी उसका ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन भी हाईएस्ट होगा। बट मैं आपको बता रहा हूं ये सिर्फ एनसीईआरटी का डेटा है, अगर आप इसको डेटा को कंपेयर करो प्रेजेंट डे सिनेरियो के साथ, इंडिया ने बीट कर दिया भाई पाकिस्तान चाइना दोनों को ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन के अंदर। सी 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 इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे मूव ऑन करें। Which of the following countries initiated its process of economic reforms in the year 1991? 1991 में एलपीजी आया था मनमोहन सिंह जी की गवर्नमेंट के अंदर, LPG, liberalisation, privatisation, globalisation, B for Bombay is the right answer. आगे आ जाए।
चलो भाई स्टेटमेंट को ट्रू और फॉल्स बताना है। बहुत अच्छा चल रहा है सेशन, जल्दी से इसको हम आधे घंटे में अंदर खत्म कर देंगे, आधे घंटा और ये क्लास चलेगी। ये रैपिड फायर जिस हिसाब से आपने रिस्पॉन्स दिखाया है, मैसिव मैसिव मैसिव, आधे घंटे में मैं सेशन को खत्म करने वाला हूं। बताओ भाई ट्रू फॉल्स क्या है। With the aim of economic development, economic development होनी चाहिए। Pakistan adopted the pattern of mixed economy where both private and public sectors coexist. ये बिल्कुल सही है यार। One of the main reasons Pakistan ने मिक्स्ड इकोनॉमी पैटर्न एस्टैब्लिश किया था इसलिए कि उनको इकोनॉमिक डेवलपमेंट चाहिए थी, ना ही सिर्फ पब्लिक सेक्टर, ना ही सिर्फ गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर हो, प्राइवेट प्लेयर्स भी, प्राइवेट प्लेयर्स भी इंडस्ट्रीज में एंटर कर पाए, अपनी इंडस्ट्री सेटअप कर पाए, डिफरेंट सेक्टर्स में काम कर पाए। ठीक है। स्टेटमेंट टू, स्टेटमेंट टू क्या बोलता है? स्टेटमेंट टू बोलता है in the late 1970s and early 1980s Pakistan shifted its policy orientation to Pakistan shifted its policy orientation by denationalizing the thrust areas, encouraging the private sector. Denationalizing the thrust areas का मतलब क्या होता है? जितने भी गवर्नमेंट रिलेटेड इश्यूज हैं, गवर्नमेंट रिलेटेड सेक्टर्स हैं, उनको डीनेशनलाइज करना, इन शॉर्ट उनको ओपन कर देना पब्लिक सेक्टर के लिए, सॉरी उनको ओपन कर देना प्राइवेट सेक्टर के लिए। तो ये भी statement is absolutely absolutely correct. यहाँ पे लेट नाइनटीन सेवेंटीज और एटीज में क्या हुआ था, पाकिस्तान ने बोला यार बहुत इनफ हुआ, हमारी गवर्नमेंट ही सब बनाते जा रही है। जैसे हमारे यहाँ प्राइवेटाइजेशन हुआ था, इन्होंने भी डीनेशनलाइजेशन किया था कि अब सारी गवर्नमेंट कंपनीज नहीं होगी, हम हम प्राइवेट सेक्टर्स को भी मौका देंगे। कहीं ना कहीं स्टेटमेंट वन और टू इंटर रिलेटेड है। अच्छा, यहाँ पे डीनेशनलाइजिंग द थ्रस्ट एरियाज मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्टर्स है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज अब सिर्फ पब्लिक सेक्टर नहीं संभालेगा, प्राइवेट सेक्टर भी संभालेगा। स्टेटमेंट वन और टू दोनों ही ट्रू हैं। Both statements are absolutely correct. Right answer is, right answer is C, C, C is the right answer. C is absolutely a correct option. बिल्कुल इन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, C is the right answer. देखो क्या बोल रहा है, with the aim of economic development Pakistan adopted the pattern of mixed economy, both private and public and private sector will coexist. Pakistan ने इंट्रोड्यूस इसलिए किए थे ताकि यार हम डोमेस्टिकली, डोमेस्टिकली ज्यादा अच्छे गुड्स बना पाए, प्राइवेट प्लेयर्स आ पाए, हमें इंपोर्ट्स कम से कम करनी है। एक अच्छा देश वो होता है जो एक्सपोर्ट ज्यादा करे, इंपोर्ट कम से कम करे। क्या ये बात सबको समझ आ रही है? तो सी इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Which of the following is false? ये इंपॉर्टेंट है, फॉल्स रिगार्डिंग चाइना। चाइना के पर्सपेक्टिव से क्या चीज फॉल्स है? क्या सेक्स रेशियो इज बायस्ड? देखो यार सेक्स रेशियो इज बायस्ड ये एब्सोल्युटली ट्रू है। क्यों? ज्यादा मेल है, कम फीमेल है, ये सेक्स रेशियो बायसनेस इसको बोलते हैं। ठीक है। Density of population is lowest, density of population lowest है यार, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन लोएस्ट है, हाँ ये भी ट्रू है। डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन क्या होता है उसका फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूं। पॉपुलेशन इज क्वाइट स्मॉल, नहीं यार पॉपुलेशन तो बहुत बढ़िया है, मतलब इंडिया ने तो अब चाइना को बीट किया है पॉपुलेशन के अंदर, but earlier China was the most populous country in the entire world. Population is quite small, इसमें आंसर होना चाहिए फॉल्स। तो डेफिनेटली जब जो हमें फॉल्स स्टेटमेंट उठानी है, right answer is C is the right answer.
C C C is absolutely correct. C is the right answer. आगे आ जाए। In China how much percentage of workforce is engaged in agriculture as of 2018-19? ये एनसीईआरटी का डेटा है, प्लीज इसको नोट कर लो। मतलब चाइना के अंदर कितनी परसेंट पॉपुलेशन इन्वॉल्व है एग्रीकल्चर के अंदर? राइट आंसर इज 26%। 26% है। और ओवरऑल चाइना की जो इकोनॉमी है, ओवरऑल चाइना की जो इकोनॉमी है उसमें सिर्फ और सिर्फ 7% शेयर है एग्रीकल्चर का। ग्रॉस वैल्यू एडिशन इसको बोलते हैं, जीवीए। सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर को, चाइना एग्रीकल्चर को, द ओवरऑल चाइनीज इकोनॉमी के अंदर एग्रीकल्चर का केवल और केवल रोल जो है वो 7% है, जहाँ तक जबकि ये बोल सकते हो whereas overall 26% of the workforce is engaged in agriculture और सिर्फ 7% कंट्रीब्यूट करती है जीडीपी पे, या जीवीए जिसको बोलते हैं, ग्रॉस वैल्यू एडेड या जीडीपी जिसको बोलते हैं। D is the right answer. आगे आ जाएँ। What is the type of economic system followed by China? China कौन सा सिस्टम फॉलो करती है? मैंने अभी अभी आपको बताया था, मिक्स सिस्टम ये फॉलो नहीं करती। क्यों? मिक्स का मतलब होता है प्राइवेट प्लस पब्लिक बोथ, मतलब capitalist plus socialist both. Mixed economy India और पाकिस्तान फॉलो करती है, चाइना फॉलो नहीं करती। मार्केट इकोनॉमी होता है फ्री, कोई भी प्लेयर आ सकता है, कैसे भी फ्री डिमांड एंड सप्लाई के बेस पे कोई भी अपनी इंडस्ट्री सेटअप कर सकता है, कोई भी लाइसेंसिंग की जरूरत नहीं है। ऐसी बहुत कम देश है जो ये मार्केट इकोनॉमी फॉलो करते हैं। सोशलिस्ट इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सोशलिस्ट गवर्नमेंट में होता क्या है, सोशलिस्ट मार्केट इकोनॉमी में होता क्या है, चाइना एक सोशलिस्ट इकोनॉमी फॉलो करती है जिसमें स्टेट मेजोरिटी एंटरप्राइजेस ओन करता है ताकि मैक्सिमम लोगों का फायदा हो सके। वो रेट खुद डिसाइड करता है, मार्केट कैपिटलिज्म को बीट करता है। कैपिटलिज्म का मतलब ये नहीं कि सिर्फ अमीर अमीर ही प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ अमीर ही प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं, ऐसा भी है कि आपके लिए यार जो गुड्स बनाए जा रहे हैं, जो प्रोडक्ट्स बनाए जा रहे हैं, वो गरीबों और अमीरों दोनों के लिए इक्वल है, एक समान है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हम ना ही सिर्फ गुड्स मार्केट कैपिटलिस्ट के लिए बना रहे हैं, अमीर लोगों के लिए बना दीजिए गुड्स, या प्राइवेट ओनर्स के लिए बना रहे हैं, हम तो सबके लिए बना रहे हैं। सबका साथ सबका विकास वाली पॉलिसी को सोशलिस्ट मार्केट इकोनॉमी बोलते हैं, इसलिए C is right answer. Which country has the highest per capita income? Highest per capita income China की है। B B B is the right answer. China has highest per capita income followed by India and Pakistan. B is the right answer. Name the country which has lowest population density. अच्छा, पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होता है? Population density is the average number of individuals in population per unit of area और वॉल्यूम। मतलब एक एरिया के अंदर, पहली बात तो population density area wise calculate होती है। एक एरिया के अंदर कितनी पॉपुलेशन रिजाइड कर रही है, मान लो ये एक एरिया है, ये एक एरिया है, कितने लोग यहाँ पे रिसाइड कर रहे हैं divided by the unit of area, मतलब वो एकड़ में हो सकता है, वो स्क्वायर किलोमीटर में हो सकता है। नॉर्मली स्क्वायर मीटर या स्क्वायर किलोमीटर के हिसाब से नापते हैं इसको। पॉपुलेशन डेंसिटी एवरेज है, population divided by unit area. Unit area किसमें हो सकता है? मीटर्स में हो सकता है, या किलोमीटर्स में भी कभी-कभी हो जाता है। ठीक है जी। Population density is the average number of individuals in a in a population per unit of area और वॉल्यूम। फॉर एग्जांपल मान लो यार एक पॉपुलेशन ऑफ 100 इंसेक्ट्स है, यहाँ पे हमने ह्यूमन बींग्स ले लिया, यहाँ पे इंसेक्ट्स ले लिया। A population of 100 insects that live in an area of 100 square meter has density of one insect per square meter. 100 insects या 100 इंसेक्ट्स छोड़ो, 100 लोग बैठे हैं, 100 लोग रह रहे हैं 100 स्क्वायर किलोमीटर एरिया के अंदर, तो 100 पॉपुलेशन होगी डिवाइडेड बाय 100 स्क्वायर मीटर, तो ये हम बोल सकते हैं वन पीपल या वन पर्सन पर स्क्वायर मीटर हमारा राइट आंसर होगा, उसको बोलेंगे population, population density. Lowest population density किसकी है? राइट आंसर इज चाइना की है। यही स्टूडेंट्स मार खा रहे हैं प्यारे बच्चों, चाइना इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। China is the right answer. Dash is moving ahead of both India and Pakistan in terms of indicators. China is moving. China India और पाकिस्तान दोनों से आगे भागने की कोशिश कर रहा है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंदर। अभी रिसेंट हमने रैंक पढ़ी 81 थी, पाकिस्तान की 128 थी, सॉरी इंडिया की रैंक अभी हमने पढ़ी 128 थी और पाकिस्तान की रैंक अभी हमने पढ़ी 136 थी। यस और नो? 136। राइट आंसर इसका डी होना चाहिए। आगे मूव ऑन करें। Which sector contributes the most to India's economy? अब जमाना चेंज हो गया है, एग्रीकल्चर नहीं करता, अब सर्विस सेक्टर करता है। पहले on the eve of independence service sector नहीं था, on the eve of independence primary sector या एग्रीकल्चर सेक्टर करा करता था, अब तो सर्विस सेक्टर करता है। A is the right answer. Current price की gross value added, GVA at MP की ये बात कर रहे हैं या जीडीपी एट एमपी की ये बात कर रहे हैं। Gross value added at current prices 96.54 lakh crore है इन 2020-21। Service sector is the largest sector of India जो कंट्रीब्यूट करता है जीडीपी को। A is the right answer. On the eve of independence के साथ इसको कंपेयर मत करना, इसको कंपेयर करना करंट वैल्यू क्या है 2020-21 का फिगर कंपेयर करो तो right answer is going to be services is the right answer. आगे मूव ऑन करें, no problem. Reforms in China started in the year, बहुत पहले स्टार्ट हो गए थे, इंडिया में भी बाद में स्टार्ट हुए, पाकिस्तान में भी बाद में स्टार्ट हुए, सबसे पहले चाइना में स्टार्ट हो गए थे 1978 के अंदर, वहां से इन्फ्लुएंस हो गए, फिर इंडिया ने भी स्टार्ट करे। Deng Xiaoping was often credited as the general architect of the reforms. Deng Xiaoping, ये भी लिख लो यार, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, Deng Xiaoping. Deng Xiaoping was often credited as the general architect of the reforms. The reforms in China was launched by reformists within Chinese Communist Party, CCP इसको बोलते हैं, on December 18, 1978 during the Bolon Phasing period. Basically यार Bolon Phasing भी एक फेमस पॉलिटिशियन हुआ करता था, वहां भी उनका एक फेज था। उस समय 1978 के अंदर रिफॉर्म्स हुए थे और it was introduced within CCP, Chinese Communist Party. ये जानना इंपॉर्टेंट है। B is right answer. Deng Xiaoping का नाम जानना इंपॉर्टेंट है, बी इसका एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर है। While one child norm, one child policy किसने इंट्रोड्यूस करी है? चाइना ने। D is the right answer. D D D is absolutely right. Dash has highest life expectancy, मतलब ज्यादा लोग जीते हैं वहां पे, उम्र में लोग ज्यादा जीते हैं, तो China is the right answer.
A campaign in China in 1958, most important, हर एक स्टूडेंट को जो I.E.D पढ़ता है उसको ये पता ही पता होगा। A campaign in China in 1958 where people were encouraged to set up industries in their backyard was named as Great Leap Forward, Great Proletarian Cultural Environment, Cultural, Cultural Revolution, Anti-Rightist Movement या Four Pest Damping. Right answer इसका GLP होना चाहिए। GLP का मतलब होता है ग्रेट लीप फॉरवर्ड। ये ना इंडस्ट्रीज को संभालने के लिए, it was aimed at modernising the Chinese economy. China का जो इकोनॉमी है, चाइना का जो इकोनॉमी है उसको मॉडर्नाइज करने के लिए, इंडस्ट्रीज को एनहांस करने के लिए ये मूवमेंट चलाया गया था। It was conducted, it was initiated by Mao in China in 1958। इससे क्या हुआ था, लार्ज स्केल इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हो गई थी। और सिर्फ ना ही अर्बन एरियाज में, ना ही अर्बन एरियाज में, रूरल एरियाज में लार्ज स्केल इंडस्ट्रियलाइजेशन चाइना के अंदर इंडस्ट्रीज लगना शुरू हो गई थी, मेजर प्रोडक्शन शुरू हो गई थी। और ग्रेट लीप फॉरवर्ड का मतलब बताऊं क्या, समय से आगे चले गए ये, मतलब जाना था ग्रेजुअली बट इतनी फास्ट मूवमेंट करी यार चाइना ने, समय से आगे भाग गई है, उसको बोलते हैं great leap forward. A A इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ग्रेट मतलब बहुत ग्रेट अमाउंट में, ह्यूज अमाउंट में, लीप का मतलब होता है जंप, फॉरवर्ड का मतलब आगे, जंप पीछे नहीं लिया आगे लिया, ग्रेट लीप फॉरवर्ड इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। According to demographic parameters, the, the density of population is lowest. Density of population lowest China के अंदर है। अभी हमने पढ़ा डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन का मतलब क्या होता है, population divided by the total area. जो पॉपुलेशन उस एरिया में रह रही है उसको बोलते हैं population divided by total area. China इसका राइट आंसर है। It is lowest in China and highest in India, ये भी पता होना चाहिए। डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन लोएस्ट है चाइना में और इंडिया के अंदर हाईएस्ट है, मतलब एक एरिया में ज्यादा से ज्यादा लोग इंडिया के अंदर रह रहे हैं। A is the right answer. Dash program was started in China with the aim of industrialization, rapid modernizing Chinese economy, industrialization not only in urban areas but also in rural areas. Great leap forward इसका राइट आंसर है। ए ए ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे मूव ऑन करें, आगे मूव ऑन करें। Which among the countries has the highest life expectancy at birth? India नहीं होना चाहिए। Right answer is China. China life expectancy at birth मतलब कितने लोग जीवित रहते हैं बर्थ के बाद, life life expectancy at birth उसको बोलते हैं। China is right answer. Who among the following, which among the three countries has highest percentage of population above? अब देखो यहाँ पे बीपीएल की बात नहीं कर रहा, यहाँ पे एपीएल की बात कर रहा है। एपीएल का मतलब होता है अबव पॉवर्टी लाइन। देखो यार ये पॉवर्टी लाइन होती है। अब आप बोलोगे पॉवर्टी लाइन क्या है, आपको पता होना चाहिए पॉवर्टी लाइन एक बेंचमार्क है कि अगर एक व्यक्ति दिन के, इंडिया के हिसाब से अगर मैं बात करूं, लेट्स से दिन के 80 रुपए नहीं कमाता तो वो पॉवर्टी लाइन के नीचे आता है। अगर एक व्यक्ति दिन के अगर एक व्यक्ति दिन के 80 रुपए कमाता है या 80 रुपए से ज्यादा कमाता है तो वो अबव पॉवर्टी लाइन के ऊपर आता है। तो एक इमेजिनरी लाइन है, अगर उससे ज्यादा कमाते हो तो यहां आ गए, उससे कम कमाते हो तो यहां आ गए। क्या ये बात सबको समझ आ गई? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो which among the three countries has highest percentage of population above poverty line? इसका right answer is China is the right answer. A China इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे मूव ऑन करें।
The main aim of Great Leap Forward in China was to ensure rapid increase of industries. Industrialization को बढ़ाना ही मेन एम था चाइना की ग्रेट लीप फॉरवर्ड पॉलिसी का। तो रैपिड इंक्रीज किस चीज का होना चाहिए था? इंडस्ट्रीज का होना चाहिए था। B is the right answer. Which of the following countries adopted one child policy? China ने अडॉप्ट करी थी, इंडिया ने अभी तक अडॉप्ट नहीं करी है वन चाइल्ड पॉलिसी। एसईजी का आपको पता है सबसे पहले कॉन्सेप्ट चाइना ने लॉन्च किया था, उसके बाद बाकी देशों में आया था। बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से। एसईजी सेटअप करे क्यों गए थे, जल्दी से बताओ इसका राइट आंसर। हाँ जी आ गया। पहली बात तो ये सोशल इकोनॉमिक जोन्स ध्यान से समझो, ये सोशल इकोनॉमिक जोन्स नहीं होना चाहिए यार, ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होना चाहिए। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, इसको एक बार लिख लो। ये एसईजी सोशल इकोनॉमिक जोन्स नहीं होते, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होते हैं। ये मेनली एस्टैब्लिश करे गए थे टू अट्रैक्ट फॉरेन इन्वेस्टर्स। भाई डेवलप बैकवर्ड एरियाज को, बैकवर्ड रीजन्स को डेवलप करना मेन मोटिव नहीं था। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की वजह से हो रहा था। यहां ध्यान से समझो, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की वजह से ये हो रहा था कि backward regions are were also being, backward regions were also getting developed, but special economic zones इसलिए नहीं बने थे कि बैकवर्ड रीजन्स को डेवलप करे। अरे यार फॉरेन इन्वेस्टर्स आएंगे, चाइना में पैसा डालेंगे, तब चाइना की ग्रोथ होगी। तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में सब्सिडीज मिला करती थी, टैक्स कंसेशन मिला करते थे, इलेक्ट्रिफिकेशन फ्री थी, ease of setting up business free था। बिजनेसेस को प्रमोट किया जाता था कि अगर आप एक बिजनेस सेटअप करते हो इस स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंदर, आपको काफी फायदे मिलेंगे, रेंट फ्री स्पेस मिलेगी। बोलो यस और नो। तो attract foreign investors, yes, special economic zones का डेफिनेटली एक ये बहुत बड़ा फैक्टर था टू अट्रैक्ट फॉरेन इन्वेस्टर्स। बाकी सब जरूर उसके कॉन्सिक्वेंस है या उसके रीजंस हैं, बट प्राइमरी रीजन है to attract foreign investors is the right answer. China discontinued the one child policy, उन्होंने डिसकंटिन्यूड कर दी थी। क्यों? उन्हें लगता था यार at one point of time there will be more elderly people in proportion to young people and China might not be able to maintain its position as a young country in future. ध्यान से समझना, यंग कंट्री इन फ्यूचर मतलब यंग पॉपुलेशन होना एक कंट्री के लिए बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। यंग कंट्री होना एक यंग पॉपुलेशन होना एक कंट्री के लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। और जितने एल्डर लोग होंगे, मैं आपको बताता हूँ, एक कंट्री के पर्सपेक्टिव से वो इतनी अच्छी बात नहीं है। तो चाइना को डर लगने लग गया था, यार एक पॉइंट ऐसा तो नहीं आएगा जब हमारे एडल्टली पीपल ज्यादा हो जाएंगे in proportion to young people और हमारी कंट्री फिर ओल्ड कंट्री कहलाई जाएगी, यंग पॉपुलेशन या यूथ कंट्री नहीं कहलाई जाएगी। तो इसलिए चाइना ने एक वन पॉइंट ऑफ टाइम में 2015 में आकर उन्होंने सोचा था कि हम यार वन चाइल्ड पॉलिसी को रोक रहे हैं, allowing all the families to have two children to improve the balance of elderly and young population. तभी मेंटेन हो पाएगा बैलेंस, तभी चाइना बढ़ पाएगी उस पेस से जिस पेस से बढ़ रही है। यस और नो? ठीक है जी। China succeeded in achieving higher growth rate than India because, आपको पता है चाइना सक्सीड क्यों होती है higher growth rate than India से? बिकॉज वो communist pattern of economy follow करती है यार, उससे कोई मतलब नहीं है। ये इसने रिफॉर्म्स जल्दी स्टार्ट कर दिए थे, इसलिए चाइना की हायर ग्रोथ रेट है, एक पॉसिबल सिचुएशन हो सकती है, बट इससे पहला, इससे बेटर आंसर है it gave much more importance to manufacturing sector. India much more importance to manufacturing को नहीं देता, सर्विसेज सेक्टर को देता है। Employees, services, software, TCS, Tata consultancy services, consultancy services सबसे ज्यादा पैसा कमाती हैं। We believe in servicing, not manufacturing. Manufacturing definitely India के अंदर होती है, बट चाइना के अंदर मैन्युफैक्चरिंग का हब है, मैन्युफैक्चरिंग का बाप है चाइना। इसलिए अली बाबा सबसे चीप प्रोडक्ट्स चाइना के बनते हैं, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग वहां पे ह्यूज है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल सबसे ज्यादा है। Right answer is C is the right answer. ठीक है जी। GLF with respect to People's Republic of China was referred to as Great Leap Forward ही बोलेंगे ना भाई, इसका नाम थोड़ा चेंज हो जाएगा। चाहे वो People Republic of China, People Republic of China मतलब चाइना की जो गवर्नमेंट है उसको पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना बोलते हैं। Great Leap Forward is the right answer. 1958 में ये लॉन्च हुआ था। The production unit involve in transforming one good to another. उसको पता है आपको यार तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी। प्राइमरी के अंदर एग्रीकल्चर आती है, सेकेंडरी के अंदर इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज आती है, और मेजरली ट्रांसफॉर्म होता है एक good into a final good. तो इसका राइट आंसर होना चाहिए secondary good is the right answer, या secondary sector is the right answer. और प्रोडक्शन यूनिट, जितनी भी प्रोडक्शन यूनिट होती है, जैसे कोई फैक्ट्री हो गई, कोई बहुत बड़ा प्रोडक्शन यूनिट हो गया, मशीनरी हो गई, ये सारे सेकेंडरी यूनिट्स या सेकेंडरी सेक्टर के अंदर रखी जाती है, इसलिए बीस का बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है। Gini index is linked with, अच्छा यार गिनी इंडेक्स किस किस ने पढ़ा है? आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, एटलीस्ट ये ग्राफ तो देखो नहीं देखा होगा आपने, बट इसको बोलते हैं गिनी कोएफिशिएंट। ये इनकम इनइक्वालिटी बताता है। यहां पे देखो, यहां देखो, ये पर्सन वन कितना कमा रहा है, person two, person three, person four, till person ten, कितना ये कमा रहे हैं। यहां पे जो ग्रीन एरिया है वो बताता है कि कितना ये अर्न कर रहे हैं। ए जो एरिया है वो बताता है क्यूमुलेटिव इनकम कितना ये कमा सकते हैं। अल्टीमेटली गिनी कोएफिशिएंट होता क्या है, A upon total service, A plus B is equal to Gini coefficient. It tells you what is the income inequality level in a country. Gini index क्या बताता है, income inequality level in a country बताता है।
यस राकेश, आप दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब 10 लोग मान लो, एक एग्जांपल के तौर पे हमने मान लिया 10 लोग हैं, उन 10 लोगों के बीच में इनकम इनइक्वालिटी कितनी है उसको बोलते हैं गिनी इंडेक्स। गिनी इंडेक्स बताता है कितनी क्षमता है कमाने की और कितना कम कमा पा रहे हैं लोग। ये क्यूमुलेटिव इनकम और परसेंटेज के ऊपर काम करता है। इसका फॉर्मूला होता है इनकम इक्वालिटी का, गिनी कोफिशिएंट और गिनी इंडेक्स इसको बोलते हैं। A is the right answer. In short आपको सिलेबस में ये समझना है ये गिनी इंडेक्स जो है ये किससे रिलेटेड है, इनकम इनइक्वालिटी से रिलेटेड है। A is the right answer. Quality life index is developed by, is developed by UNDP, United Nations Development Programme. UNDP सबको पता होना चाहिए, United Nations Development Programme, United Nations Development Programme, United Nations Development Programme समझते हैं क्या है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम समझते हैं क्या है? कितने कंट्रीज में क्वालिटी लाइफ इंडेक्स, मतलब भाई लाइफ में सिर्फ ये मत समझो कि कितना पैसा कमा रहे हैं, क्वालिटी लाइफ कौन कौन जी रहा है उसका इंडेक्स, या इन शॉर्ट बताऊं आपको मैं, एचडीआई भी इससे रिलेटेड है। Human development index quality life index जैसा ही होता है। इसमें यह पता लगता है ओवरऑल कैटेगरीज अगर हम देखें, ओवरऑल पैरामीटर्स देखें तो क्वालिटी लाइफ कौन कौन सी कंट्रीज जी रही है, किस किस क्या रैंकिंग है उनकी। आई एम श्योर समझ पा रहे हो क्या रैंकिंग है, हेल्दी है, वेल्दी है, हंस रहे हैं, खेल रहे हैं या सिर्फ कमाए जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं। कितनी कंट्रीज के लिए डेवलप हुआ है? 189, C is the right answer. बड़ा क्रिटिकल क्वेश्चन है ये, बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसको एचडीआई भी बोलते हैं। HDI of 189 countries in the annual HDI report. 189 is absolutely correct. An economic development proceeds, income inequality tends to follow dash curve. जैसे यार इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है तो मतलब लोगों का जो पैसा है हाथ में वो ज्यादा आ रहा है। आपको पता है जैसे जैसे बढ़ता रहेगा, ध्यान से समझना, जैसे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जैसे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट राइज करती रहेगी, जैसे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट राइज करती रहेगी, जैसे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट राइज कर रही है, इनकम इनइक्वालिटी तो कम हो रही है ना। इनकम इनइक्वालिटी कम होने का मतलब यह है inverted U shape. Inverted U shape समझते हैं क्या है भाई? इनकम इक्वालिटी ऊपर जा रही थी, ऊपर जा रही थी, बट जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ वापस आना शुरू हो गई। इसको बोलते हैं इन्वर्टेड यू शेप। ऊपर जा रही थी बट इकोनॉमिक डेवलपमेंट होते होते एक पॉइंट ऑफ टाइम तक, एक पॉइंट, एक पॉइंट पिनेकल पॉइंट तक पहुंचेगी, फिर वहां से एकदम यू टर्न मार लेगी। इसको बोलते हैं इन्वर्टेड यू शेप। देखो यू ये होता है, इन्वर्टेड यू मतलब उल्टा U. Right answer is B is the right answer. B B B is absolutely correct. Inverted U shape, the income quality tends to increase at initial stages and then decreases as the economy develop. मतलब हमें डेवलपमेंट के टाइम, जैसे इंडिया के अंदर भी हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि हमारे पास तो यार इनइक्वालिटी बढ़ रही है देश में, but at one point of time ये जब रीच करेगी, इकोनॉमिस्ट बोलते हैं, ये वापस यू टर्न मारेगी और डेवलपमेंट बढ़ने के साथ साथ इकोनॉमिक डेवलपमेंट अगर बढ़ती जाएगी तो अल्टीमेटली इकोनॉमिक जो इनकम इनइक्वालिटी है वो भी कम होती रहेगी। इसका B is absolutely correct.
A geographical region that has economic laws different from a country's typical economic laws is called, ये सेम चीज अभी हमने पढ़ी, SEZ बोलते हैं इसको, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स। इनका लॉ, टैक्सेशन, गवर्नेंस अलग होती है। ये कंट्री की टिपिकल इकोनॉमिक लॉ से थोड़ा हटकर होती है, थोड़ी सी प्रिविलेजेस दी जाती है अगर आप स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के अंदर अपनी इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज, बिजनेस सेटअप करते हो। ठीक है जी। The industry that is engaged with production of machines that are used to produce consumption goods, उसको क्या बोलते हैं? ओके, कोई ऐसी इंडस्ट्री जो प्रोडक्शन ऑफ मशीन्स करती है, तो प्रोडक्शन मतलब मशीन वहां पे यूज हो रही है और कंजम्पशन गुड्स वहां पे प्रोड्यूस हो रहे हैं, उसको क्या बोलेंगे? Consumption good industry, capital good industry, primary industry या कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। देखो कंस्ट्रक्शन का तो मतलब बिल्डिंग है, बिल्डिंग तो हम बना रहे हैं। प्राइमरी इंडस्ट्रीज का आंसर होगा नहीं क्योंकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई काम हो नहीं रहा, हम तो कंजम्पशन गुड्स बना रहे हैं। जब भी हम यार मशीन के थ्रू कंजम्पशन गुड्स बनाते हैं उसको बोलते हैं capital good industry. B B B इसका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Capital goods refer to products that are used to produce other products but are not incorporated into the new product. These include machine tools. Basically यार इसका राइट आंसर बी होना चाहिए। B B B is absolutely correct. B वाले बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि यार यहाँ पे ना मशीन से कोई फाइनल प्रोडक्ट जो बनाया जा रहा है वो मशीन के थ्रू बनाया जा रहा है। Machine, industry machinery, plant equipment, construction of machinery, mining, repairs, electrical equipment, ये सब जहां मौजूद होती है उसको कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री बोलते हैं। और आपने माइक्रो या मैक्रो के अंदर पढ़ा होगा दो तरह के गुड्स होते हैं, एक होता है कैपिटल गुड्स, एक होता है कंजम्पशन गुड्स। कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जिनके थ्रू कंजम्पशन गुड्स बनते हैं। कैपिटल गुड्स मतलब machinery, equipment, electrical equipment, textile machinery, printing, print, बड़ी बड़ी प्रिंटिंग मशीन, पैकेजिंग मशीन अगर आपके पास रखी जा रही है, उससे एक फाइनल प्रोडक्ट बन रहा है, उसको कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री बोलेंगे। तो B is the right answer. आगे आ जाए, इंडिया मिक्स्ड इकोनॉमी फॉलो करता है। Just give me a moment, okay, just give me a moment. Hang मार रहा है भाई, हैंग, सॉफ्टवेयर हैंग मार रहा है। <clears throat> कोई बात नहीं, ठीक करते हैं इसको, एक मिनट का समय दो। चलो हम आगे अपने क्वेश्चन पे। ये लो जी, ये रहा क्वेश्चन। तो ये क्या पूछना चाह रहा है, ये देखो ये क्या पूछना चाह रहा है, ये बेसिकली ये पूछना चाह रहे हैं करेक्ट पेयर आपको मैच करना है। क्या करना है? करेक्ट पेयर आपको मैच करना है। कोई बात नहीं, कर देंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। Select the correct pair from column one and column two. ठीक है, इंडिया, क्या एक बात बताओ, इंडिया की मिक्स्ड इकोनॉमी है? यस, बिल्कुल सही है, one A is absolutely correct, कोई आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। चाइना की टू चाइल्ड नॉर्म है या वन चाइल्ड पॉलिसी है? भाई वन चाइल्ड पॉलिसी है। पाकिस्तान की लो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन है, गलत, low density of population China की है। एचईडीआई डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन है, नहीं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर और बहुत कुछ बताता है, सिर्फ डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन नहीं बताता, इसलिए A is the right answer.
ठीक है जी, A A is absolutely correct, A बिल्कुल सही आंसर है। आगे आ जाओ, चाइना के अंदर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है? नहीं, मिक्स्ड इकोनॉमी होती है। China growth due to agriculture sector है, बिल्कुल गलत है भाई। चाइना की ग्रोथ सर्विस और प्रोडक्शन सेक्टर से है, एग्रीकल्चर सेक्टर से नहीं है। Pakistan high degree of urbanisation गलत, अर्बनाइजेशन मतलब ज्यादा शहर, शहर और मेट्रोपॉलिटन सिटीज है वहां पे, नहीं, ज्यादा लोकलाइजेशन या इसको बोलते हैं रूरलाइजेशन, रूरल एरिया ज्यादा है, अर्बनाइजेशन कम है। डेवलपमेंट या मॉडर्नाइजेशन पाकिस्तान के अंदर कम है। एचडीआई का इंडिकेटर लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, बिल्कुल सही है यार। लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितना व्यक्ति जी रहा है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी डेफिनेटली एक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर है। Four D is the right answer. Human development indicator आपको हंड्रेड परसेंट करके जाने ही जाने हैं। यस व्लॉगर सूरज, मैं कुरियर करियर काउंसलिंग भी करता हूं, आप एक बार मेरा व्हाट्सएप नंबर लिख लो प्यारे बच्चे। जितने भी स्टूडेंट्स को पर्सनलाइज करियर काउंसलिंग चाहिए, आपके पास पहली बात तो RAFTAAR Batch के अंदर अवेलेबल है six three nine seven double six double two one two. जो भी रिमेनिंग डाउट्स हैं आप एक बार मेरे को व्हाट्सएप कर दो, six three nine seven double six double two one two, आपके सारे डाउट्स वहां पे क्लियर हो जाएंगे जी। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन इंडिया 1991 में हुए, 1992 में नहीं हुए। सेम यार, आपको करेक्ट, करेक्ट पेयर मैच करना है। Economic reforms in great leap forward 1957 में नहीं हुए, 1958 में हुए। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन पाकिस्तान 1988 में हुए, यार ये थोड़ा सा पंगा लग रहा है, 1979 में। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन पाकिस्तान ये बिल्कुल सही है यार, three C is absolutely correct, three C इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है, three C is absolutely right. ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, चलो आगे मूव ऑन करते हैं। इंडिया की लो पॉपुलेशन है, करेक्ट पेयर, अगेन आपको पेयरिंग करनी है। इंडिया की लो पॉपुलेशन है, इंडिया की लो पॉपुलेशन है, बहुत बड़ी पॉपुलेशन है इंडिया की, second largest population in the entire world. China की लो फर्टिलिटी रेट है, यस चाइना की लो फर्टिलिटी रेट है। जैसे पाकिस्तान में 3.4 चिल्ड्रन पर वुमेन 2020 का डेटा बोलता है, 3.4 चिल्ड्रन पर वुमेन पैदा होते हैं। वैसे चाइना के अंदर फर्टिलिटी रेट कम है, इतने पैदा नहीं होते एक वुमेन को अगर आप अकाउंट करो। पाकिस्तान मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहा है, नहीं। Qualitative aspect of HDI is equal to GDP, ऐसा कुछ एस्पेक्ट होता ही नहीं, ऐसा कुछ एस्पेक्ट होता ही नहीं, इसलिए इसका B B B is absolutely correct. ठीक है जी, लास्ट क्वेश्चन पे आ जाएं। Choose the correct pair. India urbanisation की तरफ जा रहा है, नॉट एग्जैक्टली, मैं आपको दोबारा बता रहा हूं, इस बात पे आर्ग्यूमेंट मत करना, बट जा नहीं रहा है। अर्बनाइजेशन इकोनॉमी, आप बिल्कुल अर्बन, यहां पे तो रूरल, रूरल एरियाज बहुत ज्यादा है ना। अब ये भी तो देखो इंडिया के अंदर रूरल एरियाज कितने ज्यादा है। चाइना के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट है, ये तो बिल्कुल गलत है यार। चाइना के अंदर तो मास एम्प्लॉयमेंट है, अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है। चाइना अपने लोगों को भूखा नहीं मार सकता कभी भी। Pakistan improvement in agriculture sector नहीं हो रही, पाकिस्तान और इंडिया दोनों सर्विस सेक्टर की तरफ इंक्लाइंड है, उसके अंदर इंप्रूवमेंट कर रहे हैं। Qualitative aspect of HDI education है, ये बिल्कुल सही है, four D is the right answer. जो मैंने बताया क्वालिटेटिव क्या नहीं हो सकता भाई, क्वालिटेटिव जीडीपी नहीं होती, क्वालिटेटिव मतलब कितनी लिटरेसी है, कितनी एजुकेशन प्राप्त हो रही है, उसको बोलते हैं क्वालिटेटिव एस्पेक्ट ऑफ जीडीपी। आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है, ये अपडेट नोट कर लो यार सारे।
सभी प्यारे प्यारे बच्चे ये अपडेट नोट कर लो, ये रही अपडेट आप सभी के लिए RAFTAAR Batch CUET crash course तीन वेरिएंट्स में अवेलेबल है। ये कूपन कोड आपको लगाना है, दिस कूपन कोड ये जो ऊपर आ रहा है फाइनल थर्टी, क्योंकि तीस दिन बचे हैं आपके पास CUET के। इसमें आपके पास Language डोमेन General Test, इसका कंप्लीट लाइव क्लासेस का पूरा पूरा बैच मिल रहा है, जिसमें मॉक टेस्ट, हंड्रेड परसेंट काउंसलिंग ये सब इंक्लूडेड है at two zero double nine. RAFTAAR Batch with e books, comment section में इसका लिंक है, जल्दी से जाओ, कूपन कोड जरूर लगाना फाइनल थर्टी, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और आप एनरोल कर सकते हो। Language plus General Test live class के अंदर आपको वन थ्री डबल नाइन का पड़ रहा है, अगर आपको डोमेन्स नहीं कर रहे, सिर्फ Language और General Test करना है। Language, डोमेन और General Test रिकॉर्डेड फॉर्मेट में अगर आपको चाहिए, लाइव क्लासेस देखनी नहीं, हंड्रेड परसेंट काउंसलिंग सपोर्ट भी चाहिए, मॉक टेस्ट भी चाहिए, थोड़े कम पैसे में, थोड़े कम अमाउंट में, तो आपके लिए वन थ्री डबल नाइन का एक बैच हमने।